करते हैं। तो आज की जो हमारी ये क्लास है, ये क्लास है SGPGI के संबंध में। और SGPGI आप सबको मालूम है कि 6 नवंबर को आप सभी का पेपर है और आप सभी लोगों का यूनिट एक से लेकर सात तक कवर हो चुका है। कुछ चीज़ें रह गई है, राष्ट्रीय स्वास्थ्य कार्यक्रम, स्वास्थ्य नीति और कुछ इंपॉर्टेंट बातें, तो वो आज मैं कवर कर दूंगा। पहले मैं आप लोगों से चिकित्सकीय और मनोचिकित्सकीय समाज कार्य से कुछ प्रश्न करवा रहा था, उसमें कुछ प्रश्न रह गए थे, उन प्रश्नों को भी मैं कवर करूंगा। तीव्र गति से चलूंगा, एक्टिव रहिएगा, नोट्स बनाते रहिएगा। लास्ट में मैं आप ही लोगों से ग्रुप में नोट्स किसी भी बच्चे से मंगवाऊंगा। अभी ध्यान रखिएगा, सबको जरूर यहां पर ध्यान से नोट करना होगा कॉपी पर। पहली बात, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की बात करेंगे। यहाँ पे ट्वेंटी से पहले हम लोगों ने कर चुके हैं। भारत में सर्वप्रथम वर्ष 1937 में मनोचिकित्सकीय सामाजिक कार्यकर्ता की नियुक्ति की गई थी। यस या नो में जवाब दीजिएगा। बिल्कुल करेक्ट जवाब। और ये बात याद रखिएगा कि 1937 की बात है, मनोचिकित्सकीय सामाजिक कार्यकर्ता की नियुक्ति की गई थी भारत में, सबसे पहली बार था ये बात। और भारत में व्यवसाय समाज कार्य कब आया है तो 1936 में आया है। ये भी बात आप लोगों को ध्यान रखना है। जिसको नहीं समझ में आएगा तुरंत बोल सकता है, आज तुरंत बोल सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। बात करेंगे पॉइंट नंबर टू पे कि 1950 के दशक में Tata institute of social science में स्नातकोत्तर, जिसको बोलते हैं हम लोग पीजी पोस्ट ग्रेजुएट, पर मनोचिकित्सकीय समाजकार्य का प्रशिक्षण प्रारंभ किया गया था। क्या यह बात सत्य है? यस या नो?
नो।
यस कहना है यहाँ पे।
Yes. No.
नहीं, यस है ये। Tata institute of social science में जो स्नातकोत्तर है ये 1950 से स्टार्ट हुआ है। मनोचिकित्सकीय समाज कार्य प्रशिक्षण की बात कर रहा था यहाँ पे। आप लोगों ने शायद एमएसडब्ल्यू सोचा है, इसलिए यहाँ पर आप लोगों ने नो की जवाब की तरफ बढ़े हैं। लेकिन एमएसडब्ल्यू ने प्रश्न को ध्यान से सुनना है और ध्यान से पढ़ना है। प्रश्न कह रहा है मनोचिकित्सकीय समाज कार्य प्रशिक्षण था ये स्नातकोत्तर में, और टाटा इंस्टीट्यूट ने मनोचिकित्सकी का शुरुआत किया था 1950 में, इसलिए लोग नहीं बोलोगे, यस बोलोगे, याद रखिएगा। तीसरी बात, राष्ट्रीय स्तर पर मतलब नेशनल स्तर पर बता रहा है कि मनोचिकित्सकीय प्रशिक्षण से संबंधित जो संस्थान है वह हैदराबाद में है कि दिल्ली में स्थित है, कहां पर स्थित है?
सर ये गलत है।
हैदराबाद में है।
हाँ, ये हैदराबाद में है, लेकिन अगर दिल्ली होने की वजह से इस प्रश्न को हम लोगों ने क्या कर दिया, पॉइंट थर्ड को गलत कर दिया। बहुत बढ़िया जवाब आया है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट जवाब हो जाएगा। प्रश्न को अच्छे से पढ़ो और बढ़िया से दो।
एकदम ऐसे ही प्रश्न करना है। अच्छा लगा है इसमें से कोई पॉइंट तो उसको नोट कर लिया करो कॉपी पर, बेझिझक, कोई दिक्कत नहीं। याद अगर है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं याद है तो नोट कर लिया करो। क्वेश्चन नंबर 22, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। देखता हूं मैं कि आप लोग कितना अच्छा सोच सकते हैं, तर्क कर सकते हैं। पॉइंट एक, पुनर्वास, जानते हैं रिहेबिलिटेशन कहते हैं इंग्लिश में। इसी के अंतर्गत रोगी को असाध्य रोगों में, असाध्य रोगों से अपनी देखभाल में सक्षम बनाकर उन्हें किसी कार्य में व्यस्त किया जाता है। क्या यह बात सही लग रही है?
सही है सर।
बिल्कुल। अगर मैं क्वेश्चन नंबर 22 की बात करूं, 21 की, तो ये बात सत्य है कि अगर आप रिहेबिलिटेशन के अंतर्गत रोगी को असाध्य रोगों से अपनी देखभाल में सक्षम बनाते हैं और किसी कार्य में उनको व्यस्त कर देते हैं, तो जाहिर सी बात है वो व्यक्ति समाज की मुख्य धारा से कहीं ना कहीं जुड़ेगा। तो एक कहावत है ना, अगर आप बैठे रहेंगे खाली, नहीं बोलते खाली दिमाग शैतान का, तो व्यस्त रहोगे तो कुछ ना कुछ जरूर सीखोगे। तो इसलिए आप ध्यान रखें, ये पॉइंट उस हिसाब से अगर सोचा भी जाए तो सत्य है। दूसरी बात कहता है कि मानसिक आरोग्यता अनुसंधान संस्थान बेंगलोर में स्थित है, ये बात भी आपको ध्यान रखना होगा। क्या ये बात सत्य लग रही है? बिल्कुल सत्य है।
सत्य है सर।
हाँ, ये भी आपका यहाँ पे अगर हम चर्चा पर चर्चा करें तो ये भी पॉइंट आपका सत्य रहेगा, याद रखिएगा। भारत में मानसिक चिकित्सालय का बहुताया पाया जाता है। देखो भारत में क्या मानसिक जो चिकित्सालय हैं, जो मानसिक चिकित्सालय का मतलब हॉस्पिटल्स हैं, वो बहुत बहुत ज्यादा है क्या?
नहीं है सर, बहुत ज्यादा तो नहीं है।
हाँ बिल्कुल, जब बहुत ज्यादा नहीं है तो आप इसको काट दीजिए। प्रश्न को ऐसे आपको समझना है। तो पॉइंट एक सही, पॉइंट टू सही, इसलिए अगेन आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का थर्ड सही। समझते चलिए अच्छे से। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपको फिर विचार करना है और मनन करना है। मनोचिकित्सकीय समाज कार्य की परिभाषा सर्वप्रथम अमेरिका के द्वारा दी गई, अमेरिका के द्वारा दी गई, और यह हंड्रेड टेन परसेंट सत्य है, इसमें कोई दो राय नहीं है। हंड्रेड परसेंट सत्य है कि सबसे पहले मनोचिकित्सा समाज कार्य की अगर कोई परिभाषा दिया था तो वो अमेरिका वालों ने दिया था। अब ये दिमाग यहाँ पे सोचिए कि सर ने कहा था कि यूके, आपको बता दूं चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन सोसाइटी एक होती है यूके में, सन अठारह सौ उनहत्तर लंदन में इसकी जो है स्थापना हुई थी। इसी का कॉपी कर लिया यूएसए ने सन उन्नीस सौ, सॉरी, सन अठारह सौ सतहत्तर में यूएसए ने। तो हम लोग ये सोचते हैं कि भाई अगर जब सबसे पहले ये आया है, हर जगह इसी की परिभाषा आती है यूएस में, तो क्यों नहीं हम यू इसको यूके के लगाते हैं, हम इसको गलत कर देते हैं। परंतु नहीं, ऐसे नहीं। मनोचिकित्सकी के बारे में बात करें ना तो यूके पीछे रहा, अमेरिका आगे आ गया, तो अमेरिका का नाम सही हो जाएगा यहाँ पर, पहला बात। दूसरी, मनोचिकित्सकी समाजकारी समाजकारी की एक विशिष्ट शाखा है, क्या ये बात सत्य है? हंड्रेड टेन परसेंट सही है।
सत्य है।
हाँ सही है, बात को समझिए।
हाँ सही है, सही है। समाज कार्य की इस शाखा का संबंध मनोचिकित्सीय विज्ञान से होता है। देखिए जो SOCIAL WORK है ना, SOCIAL WORK, हाँ सोश, हाँ SOCIAL WORK जो है ना मनोचिकित्सा से रिलेटेड है, ये बात सत्य है।
सही है सर।
फिर SOCIAL WORK की जो ब्रांचेस है ना वो मनोचिकित्सा विज्ञान से भी रिलेटेड है, तो ये भी दोनों के दोनों तीनों सही हैं, सारे के सारे सही हैं। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट लगा दीजिए यहाँ पर, डी उपर्युक्त सभी के सभी करेक्ट माने जाएंगे। अच्छा प्रश्न था। क्वेश्चन नंबर 23 की बात करूं तो मैं आप लोगों को पढ़ा चुका हूं, अब मैं यहाँ पे जानना चाहूंगा आप लोगों का कि आप कैसे विचार करना चाहते हैं। बहुत अच्छा सवाल है, आप यहाँ पे थोड़ा सा इस पे स्टार लगा लीजिएगा क्योंकि प्रश्न हो सकता है रिपीट हो जाए। कह रहा है कि वर्ष 1913 में बोस्टन साइकोपैथिक चिकित्सालय के निदेशक पद पर सू मैरी गैरेट की नियुक्ति की गई थी, क्या यस या नो?
हाँ सर, ये की गई थी।
की गई थी, बिल्कुल करेक्ट जवाब सही है ये। हाँ, वर्ष 1926 तक में मनोचिकित्सकीय सामाजिक कार्यकर्ता चिकित्सालय मानसिक स्वच्छता और बाल निर्देशन क्लिनिक, जहां पे मैंने जीरो ब्लूमरिया के नाम लिया था आप लोगों से, ने कार्य करने लगे थे। तो ध्यान बताइए कि क्वेश्चन नंबर 23 का पॉइंट नंबर जो 2 दिया गया है, क्या आप कहना चाहेंगे यहाँ पर कि हाँ 1926 में आप याद रख लीजिएगा कि 1926 में जो मनोचिकित्सकी सामाजिक कार्यकर्ता था, चिकित्सालय और मानसिक स्वच्छता तथा बाल निर्देशन क्लिनिक में काम करने लगे थे, ये और ये बात सही था, और ये बात हुई थी 1926 से, 1926 से।
ये भी ठीक है सर, सही है,
1905 में मैसाचुसेट्स जनरल हॉस्पिटल में समाज सेवा विभाग की स्थापना की गई थी, ये भी आपका क्या हो जाएगा, सत्य हो जाएगा।
सही है सर।
सही है सर, सही है।
हम्म। बहुत बढ़िया चल रहे हो, अभी तक किसी बच्चे का मैंने नहीं देखा है कि क्वेश्चन यहाँ पे गलत आए हैं, सभी कर रहे हो, बहुत बढ़िया कर रहे हो, बहुत अच्छा। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 24 में कह रहा है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है कि निर्वचन, निर्वचन किसी बच्चे ने मुझसे पूछा भी था कि उसकी परिभाषा मैंने बताया भी था, निर्वचन के अंतर्गत कार्यकर्ता अस्पष्ट तथ्यों पर विचार करता है, क्या यह बात सही लग रहा है आपको? Question Number 24
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
Well, निर्वचन देखो यहां आपके अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर 24 हमारे सामने, अगेन आप लोग विचार करिए कि निर्वचन के अंतर्गत कार्यकर्ता अस्पष्ट तथ्यों पर विचार करता है क्या? विचार करिए, क्योंकि आप लोगों में से बच्चों ने गलत जवाब दे दिया है मुझे। निर्वचन, निर्वचन एक प्रकार की क्या चीजें होती हैं मालूम है? टेक्निक वगैरह के रूप में हम इसको जो है प्रयोग में लाते हैं निर्वचन को।
टेक्निक है सर ये।
हाँ टेक्निक है, हम निर्वचन को टेक्निक के माध्यम से जोड़ते हैं। निर्वचन क्या होता है मैं समझा देता हूं, समझ लीजिए, अभी आप लोग शायद समझ नहीं पाए। निर्वचन के अंतर्गत आता है कार्यकर्ता द्वारा सेवार्थी के सम्मुख स्पष्ट रूप से उपस्थित तथ्यों पर विचार करता है। अस्पष्ट तथ्य पर या उपस्थित तथ्य में अंतर नहीं लग रहा है आपको? मैं आपसे कह रहा हूं कि इस कार्यकर्ता के द्वारा सेवार्थी के सम्मुख स्पष्ट रूप से जो उपस्थित तथ्य होंगे उस पर विचार करता है, और यहां तो कह रहा है अस्पष्ट तथ्य पर विचार करना, दोनों में अंतर है कि नहीं बताइए? अरे भाई बोलिए तो सही।
ये ऊपर वाला गलत है।
है सर, है सर।
तो जब गलत है तो फिर यस क्यों कह रहे हैं आप लोग?
गलत होगा। गलत हो गया।
यस ना बोलो ना नो बोलो फिर इसको।
हाँ सर नो है।
हाँ, इसलिए आप अगर चाहो तो इसको एक शब्द लिखो और यहाँ पे लिख लो, उपस्थित तथ्यों पर विचार होता है। उपस्थित
इंग्लिश में क्या बोलते हैं, याद नहीं आ रहा।
जी, क्या कह रहे हो मैडम, क्या कह रहे हो, हिंदी नहीं आ रहा है?
नहीं नहीं सर सही है।
अच्छा, आगे बढ़िए दूसरे पॉइंट पे। अंगीकरण के अंतर्गत रोगी के प्रमुख समस्याओं का चुनकर, उन समस्याओं को चुनकर उसके समाधान का प्रयास किया जाता है। यस या नो?
यस सर।
यस, बिल्कुल करेक्ट, गुड, बहुत बढ़िया, शाबाश। पॉइंट नंबर टू, थर्ड, कार्यकर्ता द्वारा सेवार्थी के साथ वस्तुनिष्ठ और समुचित विश्लेषण संबल कहलाता है। देखो संबल, संबल किसी बच्चे ने मेरे से पूछा था, क्या राइट या रॉन्ग?
शांति सही है सर ये।
सही है सर।
नहीं, अभी आप लोग अच्छे से नहीं पढ़ पा रहे हैं, बिल्कुल नहीं पढ़ पा रहे हैं। संबल का मतलब क्या होता है सर? संबल एक उपचार की प्रक्रिया है, इसमें अनेक प्रविधियों का प्रयोग किया जाता है जिसके द्वारा सेवार्थी का मनोबल, आत्मविश्वास, ज्ञान का विकास किया जाता है ताकि वास्तविकता को समझकर अपनी समस्याओं का निराकरण करने में स्वयं सक्षम हो सके, वो खुद वैसा कर सके। इसलिए बताया जाता है इसमें सेवार्थी के साथ वस्तुनिष्ठता, समुचित विश्लेषण, कुछ भी प्रक्रिया नहीं होती है संबल की, इसलिए ये गलत है आपका।
स्टिमुलेशन होता है सर इसमें तो।
जी
इसमें स्टिमुलेशन होता है सर।
स्टिमुलेशन, आप संबल, हाँ
संबल में संबल में उत्साहित किया जाता है सर उसको।
बिल्कुल, हाँ ये आप कहो उत्साहित किया जा सकता है, ये बढ़िया शब्द आपने बोला। मनोबल बढ़ाना होता है इसमें, आत्मविश्वास बढ़ाना होता है इसमें, आत्मशक्ति बढ़ानी होती है, अध्यात्म शक्ति बढ़ाना होता है इसमें, ताकि वो वास्तविकता को समझे, ताकि उस चीज को वो जाने। नहीं होता है खाली पुलाव पकाते रहते हैं, बैठ जाएंगे चार लोगों के बीच में, कुछ मालूम होता है नहीं उनको रियल चीजें, लेकिन अपने आप में तुर्रम खान बने रहते हैं। जब आप वही चीजें उनको समझाने लगते हैं कि भाई ये पूरी जानकारी रखो, पूरी जानकारी के साथ जब बताते हो तो संबल प्रक्रिया आप लोग बताना शुरू कर देते हो। यहाँ वस्तुनिष्ठता, समुचित विश्लेषण कुछ नहीं होता है, कुछ भी नहीं होता। गलत जवाब यहाँ पे थर्ड वाला, केवल आपका दो। बहुत अच्छा सवाल था और बड़ा बढ़िया लगा मुझे ये सवाल, क्योंकि आप लोगों ने इस पे थोड़ा सा ब्रेन पर अपने बल दिया है, है ना। चलिए देखिए कोई आ रहा है शायद, उनको मैं ज्वाइन करूं, है ना। समझते रहिए, आगे बढ़िए और नेक्स्ट सवाल लीजिए। आखिरी समय में हम लोगों को इन प्रश्नों को इसलिए देखना चाहिए क्योंकि इन्हीं प्रश्नों से ये चिकित्सा समाज कार्य, मनोचिकित्सा समाज कार्य से, इसलिए हमें जानना जरूरी है इन सब के बारे में। क्वेश्चन नंबर 25 में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। पुनर्सत्तावना के अंतर्गत सेवार्थी को बार-बार सत्तावना देकर आश्वस्त किया जाता है, क्या ये बात सही लग रही है? क्या ये बात सही लग रही है?
सही है सर।
बिल्कुल सही है।
नो।
नहीं नहीं सही है मैम, सही है।
वो साथ में
बात करें तदात्मीकरण के अंतर्गत कार्यकर्ता सेवार्थी के साथ आत्मीय पूर्ण संबंध स्थापित करता है और भावनाओं और अभिवृत्तियों के साथ तदात्म्य स्थापित करता है, that is right. बात करें तो रोगी की समस्या का जो स्रोत है वो पर्यावरण से अप्रभावी होता है, ये गलत,
यस सर।
गलत
गलत है सर।
गलत है।
गलत है।
तो यहाँ पे आपके 25 का ऑप्शन नंबर सी आप देख रहे हैं, ऑप्शन नंबर यहाँ पे 1 और 2 दिया गया, इसलिए आप 2 को सही करें। प्रश्न में जब कभी आप लोगों को ध्यान रहे, जब ऐसे कूट आपको सामने पेपर में आएंगे, विचार अवश्य करिएगा। यदि कंफ्यूज, कंफ्यूज रहे हैं तो उस प्रश्न को स्किप करके लास्ट में कर लीजिएगा। आप लोगों को I think शायद 2 घंटे का टाइम मिला हुआ है, यस है ना?
सर निगेटिव मार्किंग भी तो है सर।
हाँ मैं आपको बता रहा हूँ, उसी पे आ रहा हूँ। ने-, 2 घंटे का टाइम है आपके पास ना, तो 120 minute में आपको पहले अच्छे प्रश्नों करना है जिसमें आप परिपूर्ण हैं।
Yes sir.
उसके बाद जहां पे रेड लगा हुआ है उस पर क्लिक कर करके आप लोग विचार करके वहां पे सही तरीके से करना। अभी मैं कुछ ट्रिक बताऊंगा, तरीका भी कि कैसे आप उस प्रश्न को सही तरीके से पहचान पाओगे, अभी बताऊंगा। आगे बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 26 के बारे में। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है आपको, फिर विचार करना है। बताओ जरा कि रोगी की प्रकृति और उसके प्रभावों को रोगियों तथा उनके विचारों को स्पष्ट करता है। स्पष्ट करता है, बिल्कुल करेक्ट है कि रोग की प्रकृति नहीं, रोग की प्रकृति और उसके प्रभावों को रोगियों तथा उनके विचारों को स्पष्ट करता है, बिल्कुल करता है ये बात तो।
सही है।
यस सर, ये करेक्ट है, सही है।
हाँ ये तो करता है, ये तो सिंपल सी बात है, हमें समझना चाहिए इसके बारे में तो। फिर कहता है कि रोगियों की भौतिक आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए स्थानीय संसाधनों को जुटाना भी पड़ता है, और ये भी राइट है आपका, इसमें कोई दो राय नहीं है। और रोगियों के पुनर्वासन हेतु उनके परिवार के साथ योजना बनाना भी तो तय है। अगर परिवार के साथ योजना नहीं बनाएंगे भाई, उसी के साथ केवल काम करेंगे, पता चले आपके साथ अच्छा काम कर रहा है, घर पे जाके वो असामाजिक तथ्यों को कर रहा है। सारे करेक्ट है यहाँ पे। Question number D, question number 26 का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे, है ना। <clears throat> अच्छे सवाल हैं सारे के सारे, बढ़िया सवाल है, समझने की बात है केवल। चिकित्सा दल की बात हो रही है, अब मेडिकल टीम की बात हो रही है, उनके साथ जब संपर्क स्थापित करने के संदर्भ में आप बताओ क्या काम करना पसंद करना चाहेंगे। आपको एग्जामिनर ये जानना चाहेगा कि जब आप मेडिकल टीम के साथ संपर्क में रहेंगे, स्थापित करेंगे, तो उस समय आप क्या काम करना उचित समझेंगे। क्वेश्चन नंबर 27, पहला पॉइंट यहाँ पे कि रोगी के द्वारा महसूस की जा रही जो आवश्यकता के अनुसार संसाधनों को विकसित करना होगा, क्या ये बात आपको करना पड़ेगा? ये सत्य लग रहा है आपके?
Yes sir. Yes sir.
बिल्कुल सत्य है। वहीं अगर हम बात करें बी पर कि आपसी स्वीकृति के वातावरण में रोगियों की समस्याओं को सुलझाना, क्वेश्चन नंबर 27 कह रहा है कि आपसी स्वीकृति के वातावरण में, आपसी स्वीकृति के वातावरण मतलब जो टीम, जो मेडिकल टीम है उनके वातावरण में रोगियों की समस्याओं को सुलझाना, रोगियों की समस्याओं को सुलझाना है। यस या नो?
बता दो, यस या no?
Sir yes yes.
Yes yes okay.
Yes sir.
रोगियों तथा उनके परिवारों के, उनके परिवारों से संपर्क बनाए रखना होगा।
Yes sir. Yes sir.
हाँ सर यस।
सही है।
देखो आप फिर आप, आपको बता दिया, आपने यहाँ पे आप गलत चले गए। कारण क्या है गलत जाने का? क्योंकि प्रश्न आपका पॉइंट ऑफ व्यू कहाँ पर है? मेडिकल टीम से है। जब मेडिकल टीम से है जी, जब
Sir third वाला नहीं होगा।
सेकंड वाला गलत है सर।
जब मेडिकल टीम से, देखो मेडिकल टीम वातावरण में बात करेगी ना रोगी के साथ, जब का इस केस काम करेगी तो करेगी वहां पे सेकंड वाले पे।
नो होगा।
हाँ नहीं, मेडिकल टीम इसके साथ काम करेगी मैम, सेकंड वाले के साथ मेडिकल टीम रोगी की समस्याओं को सुलझाने का प्रयास।
थर्ड का थर्ड का नो होगा, थर्ड वाले का
हाँ थर्ड, थर्ड नो है, थर्ड नो है, थर्ड मेडिकल टीम है ना, तो भाई जाहिर सी परिवार के साथ नहीं होगी, तो जाहिर सी बात है ये, है ना। तो इसलिए आपका यहाँ पे ये कार्य नहीं है। ऑप्शन नंबर एक दो देख लीजिए किस ऑप्शन में है, सी वाले में यही करेक्ट हो जाएगा, सी वाला आपका सही रहेगा, सी वाला इसमें कोई दो राय नहीं है। बात करें MEDICAL SOCIAL WORKER, आप हैं MEDICAL SOCIAL WORKER, आप अपना काम बता दो तो मैं समझ जाऊंगा यहाँ पे कि आप लोग इस पेपर में कुछ लायक बन चुके हैं। बताओ क्या क्या काम है आपका? क्या सामुदायिक संगठन में सहभागिता करना उचित है आपका?
Yes sir.
Okay, शैक्षणिक कार्यक्रमों में आपकी सहभागिता होनी चाहिए क्या?
Yes sir. Yes sir.
बिल्कुल। समाज कार्य शोध में क्या आपका सहयोग होना चाहिए?
Yes sir.
Okay, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, शाबाश, बहुत बढ़िया भाई, बहुत अच्छा।
तीनों रहेगा सर ये।
ऐसे अगर आप कर गए तब तो मजा आ गया। आगे देखिए question number twenty nine, medical social worker की पद्धति बताओ, आपकी क्या क्या सिस्टम है, किस किस चीजों का प्रयोग करोगे, क्या आपके पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखा जाए क्या सहायता आप करेंगे, क्या सूचनाएं कलेक्ट करेंगे, सामान्यीकरण की प्रक्रिया, जनरलाइजेशन।
Yes sir. Yes sir.
करेंगे सर।
देखो ये सभी रहेंगे सर।
तीनों ये सभी रहेंगे सर।
हाँ, तो मैं आपको बताऊं कि जो MEDICAL SOCIAL WORKER की पद्धतियां हैं ये तीनों हैं, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट रहेगा, सभी की सभी।
सभी।
हाँ, बहुत बढ़िया चल रहे हो अभी तक। निम्नलिखित कथनों पर विचार करो, सोचो कि चिकित्सा समाज कार्य व्यावसायिक कार्यकर्ता का विश्लेषीकरण है। Question number thirty.
Yes sir.
बिल्कुल MEDICAL SOCIAL WORKER जो है वो प्रोफेशनल SOCIAL WORKER का विश्लेषीकरण है और ये हंड्रेड टेन परसेंट सत्य बात है।
Yes sir. Yes sir.
सही है।
यह व्यावसायिक सहायता प्रदान करने का कार्य करता है, क्या सही बात है?
Yes sir.
बिल्कुल।
सही है सर।
बताओ जरा, इसके द्वारा रोगियों को निराकरण और निदानात्मक और उपचारात्मक सहायता भी उपलब्ध कराना चाहोगे आप लोग?
Yes sir. Yes sir.
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बढ़िया चल रहे हो, ऑप्शन नंबर डी।
Yes sir.
यानी इससे ये पता चल रहा है कि आप लोग समझ के कर रहे हो सवाल। क्वेश्चन नंबर बढ़ेंगे हम थर्टी वन पर। बताइए जरा, मैं आपको इसके बारे में भी थोड़ा सा चर्चा कर चुका हूं। स्वास्थ्य सर्वेक्षण तथा विकास समिति के प्रशिक्षित चिकित्सा चिकित्सकीय MEDICAL SOCIAL WORKER की आवश्यकता पर बल देता है। सन उन्नीस सौ पैंतालीस की बात है।
बात को समझिए, क्वेश्चन नंबर 31 कह रहा है आपसे ये कि जो 1945 में स्वास्थ्य सर्वेक्षण था और विकास समिति ने प्रशिक्षित जो MEDICAL SOCIAL WORK थे उनकी आवश्यकता पर बल दिया था। और ये स्वास्थ्य सर्वेक्षण और विकास समिति सन बात है 1945 की, और ये 110% सही है। आप देखेंगे भी गूगल वगैरह पे तो मिल भी जाएगा आपको कि 1945 में ना स्वास्थ्य सर्वेक्षण हुआ।
Yes sir.
सर्वेक्षण का मतलब समझ ही रहोगे, सर्वे वगैरह जो करते हैं आप लोग। और जो विकास समिति है उनमें प्रशिक्षित जो MEDICAL SOCIAL WORK थे उनकी आवश्यकता पर बल दिया गया था। भाई उनकी आवश्यकता क्या हो सकती है, एक फॉर्मेट होना चाहिए, संसाधन होने चाहिए, मतलब टोटली जो मिला जुला की बात होती है medical social worker point of view से अगर बात करें तो वो 1945 से था, लेकिन ये ध्यान रखिएगा मेडिकल से था, तो इसलिए आपका ये पहला पॉइंट सही रहेगा। सन 1945 काफी इंपॉर्टेंट शब्द लग रहा है मुझे ये। बात करेंगे दूसरे पे कि उन्नीस सौ उनहत्तर में भारतीय समाज कार्य सम्मेलन का ग्यारहवां अधिवेशन हुआ था। क्वेश्चन नंबर 31 सही है। देखिए आप बात को समझिए यहाँ पर सभी लोग, भाई भारतीय की बात अगर हम करें तो यहाँ पे ध्यान से सुन लीजिए, ये सवाल आपका गलत चले गया है, चला गया है, आप लोगों में से सही नहीं जवाब देना है इसको, ठीक है। भारतीय समाज कार्य सम्मेलन का ग्यारहवां अधिवेशन हुआ, कब हुआ था क्या मालूम है आप सभी को? मालूम है आप लोगों को? MEDICAL SOCIAL WORK के पॉइंट ऑफ व्यू से अधिवेशन ये उन्नीस सौ, उन्नीस सौ उनहत्तर में नहीं किया गया था, उन्नीस सौ उनहत्तर में नहीं किया गया था। ये गलत जवाब है आपके सामने। पॉइंट नंबर 2, इसको आप करेक्ट कर लीजिए, आप इसको सही नहीं कहेंगे, इसको सही नहीं कहेंगे, ठीक है, इसको काट दीजिए। बात करें सन 1956 में जे जे ग्रुप ऑफ हॉस्पिटल में भारतीय मूल के सामाजिक कार्यकर्ता की नियुक्ति हुई थी क्या?
सर सही है।
अरे भाई कहां से सही चला जाएगा, 1946 में हुआ था कि 1956 में हुआ था?
सर उन्नीस सौ चालीस।
तो फिर इसलिए आप लोग यहाँ पे गलती फिर कर रहे हैं और यही आपका यहाँ जो हो जाएगा गलत जवाब हो जाएगा। ये भी आपका गलत है, ये भी गलत है, केवल पहला सही है, इसलिए ऑप्शन नंबर 1 लगाइए यहाँ पर, बाकी सारे को कट कर दीजिए, है ना, बाकी सारे को कट कर दीजिए। आगे बढ़ेंगे और एक और सवाल देखने का प्रयास करेंगे। व्यवस्थित रूप से MEDICAL SOCIAL WORK की शुरुआत कब हुई?
सर सन क्या है?
जी
उन्नीस सौ छियालीस।
ग्यारहवां अधिवेशन वर्ष का सन कौन सा है? और
ग्यारहवां अधिवेशन की बात अगर हम करें तो 1959 है मैम, हैदराबाद में हुआ था ये। और यह प्रस्ताव पारित हुआ था कि संतुष्टि की गई थी कि 50 से अधिक रोगी, 50 से अधिक रोगी सैया वाले अधिकांश अथवा समस्त चिकित्सालयों में कम से कम एक चिकित्सकीय समाज कार्यकर्ता की नियुक्ति की जानी चाहिए। 1959, यहाँ पे शायद 56 था I think, नहीं सी 69 था, 69, ओके ओके 69 था, 59 कर लो मैडम, कर लिया।
Yes sir.
हाँ आगे बढ़ो। व्यवस्थित रूप से जो MEDICAL SOCIAL WORK की शुरुआत की गई थी वो कब की गई? बोलो बोलो।
तीस में sir, one ninety seven, one उन्नीस सौ सैंतीस।
one nine three, हाँ ऐसे बोलो। बहुत बढ़िया जवाब, बहुत बढ़िया जवाब, शाबाश संजय, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आगे अगर हम बढ़े तो एक और सवाल यहाँ पे आता है हमारे सामने, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री कह रहा है कि सुमिलित कीजिए और विचार करिए। आप लोग जरा विचार करिए, एक मिनट, एक मिनट। व्यवस्थित रूप से कहा है MEDICAL SOCIAL WORK की शुरुआत कब हुई है? मेडिकल सो, अरे यार ये तो आपने गलत बता दिया, मुझे भी कंफ्यूज कर।
Sir चालीस है।
ये, ये तो आपका जो चिक-, ये मनोचिकित्सकी है सर, ये मनोचिकित्सकी आपने मुझे बता दिया, मनोचिकित्सा बता दिया है।
जी सर जी।
तो यहाँ तो प्रश्न में MEDICAL SOCIAL WORK है, है ना, MEDICAL SOCIAL WORK है। तो जब MEDICAL SOCIAL WORK है तो ये उन्नीस सौ पाँच है, ये उन्नीस सौ पाँच है, ये आप करेक्ट करिए ना, ये राइट है आपका उन्नीस सौ पाँच। देखो भाई थोड़ा सा ध्यान से करो आप सभी लोग, मैं भी आगे बढ़ गया था MEDICAL SOCIAL WORK समझकर, अ, साइक-, साइकेट्रिक SOCIAL WORK समझकर। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर देखिए थर्टी थ्री में कह रहा है कि शीघ्रतम समस्या क्या होगी, कार्यकारण समस्या क्या होगी, वृद्धजन्य समस्या क्या होगी, दबाव समस्या क्या होगी। बहुत अच्छा सवाल है, जवाब बता के दिखाइए मुझे, बताइए। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, चलो मैं बताता हूं, सुनो। जो थर्टी थ्री आपसे बता रहा है, ये आपसे कह रहा है कि जो शीघ्रतम समस्या होगी, जो आपकी यहाँ पे शीघ्रतम समस्या होगी वो बेसिकली वर्तमान की समस्या का संकलन करती है। शीघ्रतम का मतलब एक प्रकार से क्या होता है, हाँ, तो सेवार्थी की जो वर्तमान समस्या आप कह रहे हैं, नहीं ये जागरूकता थोड़ी है यहाँ पे, यहाँ व्यक्ति मतलब सेवार्थी को मैं बोल रहा था, सेवार्थी की वर्तमान जो समस्या को संलग्न करेगी वो शीघ्रतम समस्या को रिप्रेजेंट करेगी, शीघ्रतम को, ये शीघ्रतम को, है ना।
सेवार्थी सेवा जागरूक।
देखिए कोई ज्वाइन हो रहे हैं, एक बार मैं उनको ज्वाइन कर लूँ, है ना, थोड़ा सा रुक जाइए आप लोग।
सर ऑप्शन सी सही जवाब होगा।
ओके देखते हैं अभी सर, और आगे बढ़े थोड़ा सा हम लोग। बात करें कार्यकारण समस्या को लेकर। कार्यकारण समस्या बेसिकली क्या होती है, ये व्यक्ति की मानसिक स्थिति पर अत्यधिक कुप्रभाव को डालती है कार्यकारण समस्या, ये आपका इससे हो जाएगा। और वृद्ध जन समस्या की अगर हम लोग बात करें तो ये सेवार्थी को जागरूक जागरूकता को बताती है। और अगर हम बात करते हैं दबाव समस्या, तो दबाव समस्या वो होती है जहां उपस्थित समस्या का स्रोत होने को बताता है। तो आप याद रखिएगा, पहले का चार, दूसरे का एक, तीसरे का दो और चौथे का मतलब डी, डी का क्या हो जाएगा आपका तीन। तो देख लीजिए चार एक दो तीन के यहाँ पर दिया गया है, चार एक दो तीन ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है, सी किसी बच्चे ने भी बताया था, यही करेक्ट हो जाएगा। बहुत बढ़िया। प्रश्न में आजकल ये प्रश्न ऐसे भी आते हैं, थोड़ा सा समझ लीजिए इस प्रश्नों के बारे में भी कि चौंतीस पैंतीस प्रश्न दिया गया है और ये आपके कूट रहेंगे, ए आर रहेगा, ए का मतलब होता है कथन, आर का मतलब होता है कारण, और ये कहेगा कि दोनों सही हैं तथा आर ए सही की व्याख्या करेगा। अभी बताऊंगा इसके बारे में, थोड़ा सा समझ लीजिए इसके बारे में। पहले ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन कहता है आर ए दोनों सही होगा परंतु इसकी व्याख्या नहीं होगी। तीसरा कहेगा ए सही रहेगा किंतु आर गलत रहेगा, और चौथा रहेगा आर गलत है किंतु ए गलत है और आर सही है। ऐसे प्रश्नों को भी आप लोगों को एक ट्रिक में बता देता हूं, ऐसे में आप समझ लीजिएगा। यहां अगर मैं कथन की बात करूं तो समस्या जिनके प्रति सेवार्थी स्वयं जागरूक होते हैं, क्या ये बात सही लग रही है आपको? समस्या जिनके प्रति सेवार्थी स्वयं जागरूक होते हैं, क्या ये बात सत्य है या असत्य है? थर्टी फोर,
असत्य।
थर्टी फोर में भाई सत्य है, असत्य कैसे हो सकता है?
भी समस्या होती है जिसको आदमी ना जानता हो।
मतलब समस्या की अगर मैंने कहा समस्या जिसके प्रति सेवार्थी स्वयं जागरूक रहते हैं, समस्या जिसके प्रति सेवार्थी स्वयं जागरूक रहते हैं, और ये प्रश्न अप्लाइड टाइप के होते हैं, इस पे कथन होता है, इस पे कारण होता है, विचार करने वाली बात होती है। तो समस्या, ये बात ध्यान रखिएगा, अगर आप ये सोच रहे हैं कि अगर समस्या सेवार्थी अगर उसके प्रति जागरूक नहीं होगी तो उसके पास समस्या ही नहीं होगी, आप ऐसे सोच रहे होंगे, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं। समस्या है तो समस्या के प्रति सेवार्थी स्वयं जागरूक रहते हैं, ये ऐसी बात नहीं कि नहीं होते हैं, रहते हैं, ये बात को मैं बता दूं हंड्रेड टेन परसेंट सत्य है ये। इसलिए ये चौंतीस का जो पहला वाला पॉइंट चल रहा है आपका, यहाँ पे करेक्ट माना जाएगा। वहीं अगर मैं बात करूं विशेष समस्या को वास्तव में शीघ्रतम समस्या कहा जाता है, तो ये भी आपका सही रहेगा, ये भी सत्य रहेगा।
सही है।
हम्म। अब आपके सामने आता है कि आप पहचानोगे कैसे कि इसकी व्याख्या हो रही है नहीं हो रही है। मैं यूजीसी के बच्चों को जब पढ़ाता हूं, अब बाकी आप लोग जानते ही हो कि वो बच्चे क्या करते हैं, कहते हैं यहाँ पे समस्या देख लिया, यहाँ पे समस्या देख लिया, इसको समस्या देख लिया, रिलेट कर लेते हैं और कह देते हैं व्याख्या हो गई। परंतु व्याख्या ऐसे नहीं बताई जाती है। व्याख्या कैसे बताई जाती है? व्याख्या का मतलब ये होता है कि जो पहला पॉइंट आपने यहाँ पे कारण को, कथन को पढ़ा है, क्या इस कथन को सही तरीके से आर स्पष्ट कर रहा है कि भाई विशेष समस्या को वास्तव में शीघ्रतम समस्या कहा जाता है, तो क्या शीघ्रतम समस्या की ये परिभाषा ऊपर दी गई है?
नहीं सर।
जब नहीं दी गई है उसकी परिभाषा तो आप कैसे कह सकते हैं इसकी व्याख्या है, इसलिए इसको गलत कर दीजिए। पहले तरीका तो एक ही है। दूसरी बात ध्यान रखना कि अगर आपको इसमें भी कंफ्यूजन होता है तो यहां पर आप इस तरीके से देखिए, समस्या जिसके प्रति सेवार्थी स्वयं जागरूक रहते हैं, तो आप यहां पे एक शब्द लगा दीजिए क्योंकि, क्योंकि विशेष समस्या को वास्तव में शीघ्रतम समस्या कहा जाता है। बताइए दोनों की बात ही नहीं बैठ रही है, एक तो सेवार्थी को स्वयं जागरूक बना रहा है, दूसरी तरफ परिभाषा बता देता है। जब बात नहीं बैठती, जैसे दोहा नहीं बन पा रहा है, कोई एक वो चीजें नहीं बन पा रही, लय नहीं बन पा रहा है, तो उसकी वजह से आप भी यहाँ पे कह सकते हो यह व्याख्या नहीं है। जब लय बनने लगे, कोई वो चीजें होने लगे, तो आप कह देना उसकी क्या हो रही है, व्याख्या हो रही है। इस चीज को अभी देखिए थर्टी फाइव वाले को, अब शायद मैं यहाँ पे मैं आपको अच्छे से स्पष्ट भी कर पाऊंगा। समस्याएं सदा श्रृंखला प्रतिक्रिया में होती हैं।
समस्याएं सदा श्रृंखला की प्रतिक्रिया में होती है, ये बात सही है या गलत? भाई समस्याएं, एक बात अगर मैं कहूं आप लोगों से तो श्रृंखला के पद में होते हैं। जैसे मैंने कहा था आप लोगों से कि जब आपके पास 10-20 समस्याएं मिलना शुरू होती है तो उसमें से आप एक समस्याओं को या पांच समस्याओं को आप लेते हैं और वो क्रम के रूप में लेते हैं। ऐसी बात नहीं कि जो आपको नीड लगता है उसी की समस्या पर काम करते हैं, इसलिए सदा श्रृंखला की प्रतिक्रिया में होता है। यह हंड्रेड टेन परसेंट आपका सही रहेगा कथन। फिर कारण क्या कहता है कि किसी एक समस्या से अनेक दूसरी समस्याएं उत्पन्न हो जाती हैं, क्या यह बात सत्य है?
सही है।
सत्य है। अब बात समझिएगा, यहां व्याख्या हो रही है नहीं हो रही है? अब हो रही व्याख्या, देखो कैसे हो रही है, देखो समझो। पहले तो मैं एक तरीका बता दूं कि देखो समस्या सदा श्रृंखला प्रतिक्रिया में होती है, ये सही है। और ये होती कैसे है श्रृंखला? श्रृंखला का मतलब होता है चयन। चयन में होगी कैसे? जब किसी एक समस्या के अनेक दूसरी समस्याएं क्या होती, उत्पन्न होती है, तो जाहिर सी बात है चयन में बनेगी। भाई अगर एक समस्या से दूसरी समस्या जब उत्पन्न होगी तो चयन में तो होती है। अरे हाँ या ना तो बोलो भाई।
Yes sir.
अगर नहीं समझ में आया तो बोल दीजिए, ऐसे मौका नहीं मिलेगा, केवल दो दिन का टाइम है आपके पास, आज और कल का, इसलिए नहीं समझ में आया तो बोल दो, अभी मैं अच्छे से और अच्छे से एक्सप्लेन कर सकता हूं इसका। तो इसलिए चयन के रूप में होती है, और इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। तो यहां पर व्याख्या बन रही है। अगर मैंने कहा क्योंकि लगाओ, चलो मैंने कहा कि समस्याएं सदा श्रृंखला प्रतिक्रिया में होती हैं, तो क्योंकि, अच्छा क्यों होती हैं भाई, नहीं होना चाहिए, मैं कहता हूं नहीं होना चाहिए, तो आप कहते हो क्योंकि किसी एक समस्या से अनेक दूसरी समस्याएं भी उत्पन्न हो जाती हैं। भाई एक बीमारी अगर हुई, इलाज नहीं कराओगे तो जाहिर सी बात है दूसरी बीमारी जकड़ेगी नहीं, जकड़ेगी नहीं, यस या नो?
Ji sir.
जब होगी तो जाहिर सी बात है दूसरी समस्या जो बन रही है वो चयन के रूप में तो आ रही है, और यही आपकी व्याख्या हो जाती है। इस तरीके से आप ट्रिक लगा के आइडेंटिफाई करिएगा। थोड़ा सा तेजी से अगर आप लोग बोलेंगे या आप कहेंगे तो मैं और एक्टिव होकर आगे चलूंगा, है ना, समय तब कम लगेगा। तो याद रखिएगा ऐसे प्रश्न आपके सामने मिल सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। जिन पहला पॉइंट, जिनका समाधान सर्वप्रथम किया जाता है समानार्थ समस्याएं होती हैं। क्या होती हैं? समानार्थ समस्याएं होती हैं, और ये बात सत्य है, ये आपकी सही बात है। जिनका समाधान सर्वप्रथम किया जाता है ना, वो समानार्थ समस्याएं होती हैं। समानार्थ का मतलब समझ रहे हैं आप?
एक जैसे सर।
हाँ, नहीं, बेसिक आपने बताया एक चीज, बुनियादी। तो जहां पे अगर हम बात करें बुनियादी की, बेसिक की, या आप यहां पर, तो हमने इसका मतलब ये लिया कि जो जो समस्याएं उसकी नीड पर आधारित थी, उसकी नीड पर आधारित थी। तो मतलब जिनका समाधान सर्वप्रथम किया जाता है ना, उसकी नीड की आधार पर करेंगे हम लोग। सबसे बेसिक चीजें क्या होती, समानार्थी समस्याएं क्या है? भाई मैंने कहा आप क्या करते हो, आप मैथ के हिसाब से अगर पढ़े तो आप क्या, जैसे टू एक्स करते हैं प्लस एक्स करते हैं बराबर थ्री, तो आप सॉरी यहाँ फोर कर देता हूँ, यहाँ पे ट्वेंटी फोर कर देता हूँ, लाइक मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ ताकि समझो। तो आप क्या करते हैं, देखो यहाँ पे जो यक्स वैल्यू होती है आप इसके साइड में कर लेते हैं, भाई यक्स को इधर कर लेते हैं, टू एक्स को इधर कर लेते हैं, बराबर करके ट्वेंटी फोर इधर प्लस इधर माइनस कर लेते हैं। तो ये आपने क्या किया कि एक्स जो अचर है उसको साइड में कर लिया इसको, क्योंकि यहाँ पे समान समानार्थी शब्दों को एक तरफ कर लिया आपने। तो आप इसी को जब सॉल्व करोगे इस वाले सवाल को तो लास्ट में आप इसकी फाइंड आउट वैल्यू निकाल लोगे एक्स का। ठीक उसी प्रकार से यहाँ पे कहा गया कि जो जिनका समाधान सर्वप्रथम किया जा रहा है उनमें समानार्थ समस्याएं होती हैं, उसमें समानार्थ समस्याएं होती हैं। तो आपने जितनी समस्याएं आपके सामने मिली, जो आपको नीड लगी कि ये इसकी ज़रूरत है, तो उन समानार्थ वाली समस्याओं को देखा कि भाई ये यूनिक कर रहा है, कुछ अलग समस्याएं हैं इसकी, चलो इस पर काम करते हैं, ये ज़रूरत है उसकी समस्याओं का समाधान करने पर, उसी को समानार्थ समस्या के रूप में जाना जाता है। बुनियादी भी इसका नाम दे सकते हैं, मूल भी इसका नाम दे सकते हैं। श्रृंखला समस्या में रोगी की मानसिक स्थिति पर अत्यधिक कुप्रभाव पड़ता है। जो श्रृंखला समस्या है, जो चैन की समस्या बनाई जा रही है, बात को समझिएगा, रोगी की मानसिक स्थिति पर अत्यधिक कुप्रभाव पड़ता है। क्या ये बात सत्य है? क्या ये बात सत्य है? श्रृंखला जो समस्या है, जो श्रृंखला की समस्या है, वो रोगी की मानसिक स्थिति पर अत्यधिक कुप्रभाव पड़ता है।
तो श्रृंखला समस्या तो इंग्लिश में क्या कहेंगे?
देखिए अब यहां पर आपने गलत कर दिया, अगर आपने इसको सही बोला है तो ये गलत है। श्रृंखला की जो समस्या में रोगी की मानसिक स्थिति पर अत्यधिक कुप्रभाव, लेकिन हम लोगों ने भी ऊपर वाले सवाल में देखें तो हमारे सामने क्या बोला जा रहा था 35 में कि समस्याएं सदा श्रृंखला की प्रतिक्रिया में होती हैं क्योंकि समस्याएं एक दूसरे से उत्पन्न होती हैं। परंतु यहाँ पे श्रृंखला की समस्या में रोगी की मानसिक स्थिति पर अत्यधिक कुप्रभाव पड़ता है, तो ये जरूरी नहीं है कि केवल मानसिक स्थिति पर ही पड़े, हो सकता है शारीरिक स्थिति पर भी पड़े, हो सकता है सामाजिक स्थिति पर भी पड़े, हो सकता है नैतिकता पर पड़े, पड़ सकता है कि नहीं पड़ सकता है बोलो,
बिल्कुल सर पढ़ सकते
पड़ सकता है। तो क्यों हम इसको कहें कि ये सत्य है? क्योंकि इसने एक चीजों पर रिप्रेजेंट किया है, इसलिए ये गलत हो रहेगा, ये आपका गलत हो जाएगा।
लेकिन इसमें ये नहीं लिखा हुआ है ना कि श्रृंखला समस्या में रोगी रोगी की केवल मानसिक स्थिति पर अत्यधिक प्रभाव पड़ता है।
हम्म। नहीं तो क्या कहना चाहते हैं आप, इसको सत्य कहना चाहते हैं फिर?
हाँ लेकिन सर इसमें ये तो नहीं लिखा है कि केवल मानसिक स्थिति पर प्रभाव पड़ता है।
नहीं नहीं, देखो देखो केवल शब्द नहीं, यहाँ श्रृंखला समस्या में रोगी की मानसिक स्थिति पर अत्यधिक कुप्रभाव पड़ता है। तो अत्यधिक का मतलब हमने जो शब्द लिया है यहाँ पर वो केवल को ही रिप्रेजेंट करना एक प्रकार से बताएगा कि ज्यादातर हमें मानसिकता की ही स्थिति बता रहा है।
अच्छा।
तो जरूरी तो ये नहीं कि सामाजिक स्थिति भी बता सकता है। आप केवल अगर आप सोच रहे हो अच्छी बात है, बहुत बढ़िया आपने तर्क किया, अच्छी बात है, परंतु अत्यधिक को प्रभाव को देखो तो जरूरी तो ये नहीं कि अत्यधिक मानसिक ही पड़े, है ना। तो इसलिए आपका यहाँ पे गलत है ये। रोगी जिस समस्या के प्रति स्वयं जागरूक होता है ना, उसे समाधान जो है समाधानार्थ समस्या की संज्ञा दी जाती है। क्या ये बात सही लग रही है?
अरे कैसे सत्य हो सकता है कि रोगी जिस समस्या के प्रति स्वयं जागरूक होगा उससे समानार्थ समस्या की संज्ञा कैसे दे सकते हो? ये गलत।
वरना तो बीमारी ना पड़ता सर।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल नहीं पड़ता उसको, तो फिर तो ये गलत हो गया। देखिए प्रश्न ऐसे ही एग्जाम में आप लोगों को बनाए जा सकते हैं, मैं आपको बता रहा हूँ केवल शब्दों का हेर फेर है। आप केवल सोचो MEDICAL SOCIAL WORK के पॉइंट ऑफ व्यू से। जो बच्चा medical social work point of view से सोचेगा उसका प्रश्न एक भी गलत नहीं जाएगा। केवल हमें पॉजिटिव की सोचना है, किताबी भाषा से सोचना है, जो चीजें पूछी जाती वो हिसाब से पूछना है, एग्जाम के हिसाब से देखना है, तो देखिए एक भी सवाल गलत नहीं जाएंगे। केवल पहला सही है, बाकी दोनों के दोनों गलत थे और ऑप्शन सारे के सारे बड़े अच्छे थे। पॉइंट आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 37, अभिकरण का मतलब होता है एजेंसी। एजेंसी एक विशिष्ट प्रकार की सामाजिक संस्था है, ये बात सत्य है भाई, इसमें कोई दो राय नहीं है। एजेंसी एक विशिष्ट प्रकार की सामाजिक संस्था है, क्या इस बात को कहना उचित समझेंगे आप? बिल्कुल हाँ है।
है ना सर, संस्था तो है।
फिर कहेंगे कि सामाजिक संस्था समाज के किसी विशिष्ट समूह की इच्छाओं और भावनाओं के आदर्शों को स्पष्ट करती है, ये तो और अच्छा लग रहा है,
ये भी सही है सर।
ये भी सही है। सामाजिक संस्था अपनी सेवाओं द्वारा राजकीय तथा व्यक्तिगत दोनों की आवश्यकताओं को संतुष्ट करता है, ये भी तो सत्य है, है कि नहीं बोलो? सामाजिक संस्था अपनी सेवाएं जो देता है वो राजकीय को भी देगा, व्यक्तिगत भी, दोनों को, दोनों को आवश्यकताओं को संतुष्ट करेगा। बिल्कुल सत्य है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा आपका, उपर्युक्त सभी के सभी करेक्ट माने जाएंगे। अच्छे सवाल थे ये, है ना। बात करेंगे एक सुमलित वाले में कि विचारों को तत्पर जो है तत् जो सॉरी तारतम्यता, विचारों की तारतम्यता की बात कर रहा है। क्वेश्चन नंबर 38 हमारे सामने है और तारतम्यता बताता है कि सेवार्थी की समस्या के संबंध में आवश्यक जानकारी प्राप्त करने को ही कहते हैं विचारों को तारतम्यता। शुद्ध हिंदी आप लोग यूपी के रहने वाले अगर जितने लोग होंगे उनको मालूम होगा तारतम्यता का अर्थ। सेवार्थी की समस्या के संबंध में आवश्यक जानकारी प्राप्त होती है उसी को विचारों को तारतम्यता कहते हैं। वार्तालाप विषय में बदलाव, जी जी,
कंटिन्यू कंटिन्यू
फोर
अगर हम बात करें वार्तालाप विषय में तो आप कहेंगे कि सेवार्थी पहले क्या कर रहा था और अब क्या कर रहा है, उसको हम वार्तालाप विषय में बदलाव की बात करते हैं।
पहले
और प्रारंभिक तथा अंतिम वाक्य की बात करें तो सेवार्थी की समस्या की गंभीरता तथा मनोवृत्तियों का पता लगाते हैं, एटीट्यूड को जानने की कोशिश करते हैं, सेवार्थी की गंभीरता को जानने का पता करते हैं और यही हमारा प्रारंभ और अंतिम वाक्य होता है। सोशल वर्कर का अंतिम वाक्य क्या है? सेवार्थी की गंभीरता को पता लगाना है पहला वाक्य, और मनोवृत्ति को बनाना है, उसको एक नए पॉजिटिव एटीट्यूड में लाना है, समाज की मुख्य धारा से जोड़ना है, सामाजिक समायोजन की बात करनी है, तो यह हमारा अंतिम वाक्य का रूप बन जाता है। यही आपका सही हो जाएगा। अप्रकट अर्थ, जहां आपको बताता है कि सेवार्थी द्वारा कहे गए शब्दों के अंतर का ज्ञान होना अप्रकट अर्थ बताता है।
सेवार्थी द्वारा कहे गए शब्दों के अंतर का ज्ञान होना अप्रकट अर्थ कहलाता है। यही आपका ऑप्शन में देख लीजिए क्या आपका जा रहा है, डी जा रहा है तो D वाला आपका करेक्ट हो जाएगा, यहाँ पर डी वाला आपका करेक्ट हो जाएगा।
D sir D.
अच्छा सवाल, और ये सवाल है एच एच पर्लमैन का। किसका सवाल है ये? पर्लमैन का। निदान का क्या बताया था ये?
चरण।
प्रकार।
तीन प्रकार।
हाँ समझिए बात को, और यही प्रश्न केवल एक लाइन में भी आ सकता है, इसलिए इस प्रश्न पर मैं स्टार लगाऊंगा, ध्यान रखिएगा। कहता है कि गतिशील निदान किसको कहते हैं, मैं पढ़ा चुका हूं क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन। गतिशील निदान किसे कहते हैं? तो सेवार्थी की विगत जीवन की घटनाओं पर जब विशेष ध्यान देना शुरू करोगे ना, उसको गतिशील निदान कहते हैं। तो क्या कहते हैं? गतिशील निदान कहते हैं। कारणाविनेशी निदान की अगर मैं बात करूं आप लोगों से, तो कारणाविनेशी निदान किसको कहा जाता है?
सेवार्थी की समस्या के आधार पर इसका वर्गीकरण।
हम्म, क्या क्या सेवार्थी की समस्या के आधार पर उनका उसका वेरी गुड वेरी गुड, शाबाश, बहुत बढ़िया।
सर सेवार्थी वर्गीकरण वर्गीकरण।
यही सवाल आप लोगों को डी ट्रिपल एस बी का जब मैं पेपर करवा रहा था तब मिला था यही सवाल। उपचारात्मक निदान के बारे में अगर मैं बात करूं आप लोगों से तो क्या बताना चाहोगे? सेवार्थी की समस्या व्यक्तित्व और पर्यावरण के संबंध में होगा, और जाहिर सी बात है ट्रीटमेंट की प्रक्रिया हमेशा पर्यावरण को ही रिप्रेजेंट करती है, और उपचार की जो योजना होती है वो उपचार के प्रारूप को निश्चित करती है। यही बात आपकी सत्य हो जाएगी। तो जरा ऑप्शन बता दीजिए कौन सा करेक्ट गया।
सर ए
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। प्रतिरोधात्मक प्रविधियों के अंतर्गत सेवार्थी को अपने व्यवहार की त्रुटियों को समझने का अवसर मिलता है, क्या यह बात सत्य है? बताइए जरा। बिल्कुल सत्य है। और व्यवहार के प्रति करने संबंधी सचेत इच्छाओं और आवश्यकताओं को स्पष्टीकरण की प्रक्रिया के अंतर्गत रखा जाता है, तो ये भी सत्य है। और समावेशन प्रक्रिया के उपरांत सेवार्थी का आत्मबोधन और स्वावलंबन में कमी आती है, और ये गलत हो जाता है।
सही सही है।
ये प्रश्न था समावेशन की प्रक्रिया, प्रक्रिया एक प्रकार की जो समावेशन है ये एक प्रकार का ट्रीटमेंट या प्रविधियों के रूप में हमें देखने को मिलता है। समावेशन, समावेशन कहाँ मिलता है हमें बताइए एक बार। समावेशन कहाँ मिलता भाई? जाहिर सी बात है सामाजिक के अंतर्गत हम जब किसी समस्या का समाधान वगैरह करने की प्रक्रिया पे संचालित कर, वाली क्रियाविधि करते हैं, हाँ, तो उसमें मिलता है।
सामाजिक क्रिया में ना सर?
परंतु यहाँ जब हम बात करें समावेशन, तो ये आपका गलत हो जाएगा कि सेवार्थी के ऊपर मतलब उपरांत सेवार्थी के आत्मबोधन और संबल में कमी आती है, ऐसा कुछ नहीं होता है। समावेशन, समावेशन, समावेशन याद रखिएगा ये शब्द, इसलिए आपका यहाँ पर जो होगा ये गलत हो जाएगा। ऑप्शन बताइए कौन सा करेक्ट गया ऑप्शन।
A, very good. ए गया कि बी गया, सी, सी गया? कैसे बोल रहे हो? अरे भाई क्या कर रहे हो? C is the right answer. संबल प्रक्रिया में सेवार्थी को आत्म आदर और सम्मान की भावना का प्रोत्साहन मिलता है, यस या नो? अभी किसी बच्चे, हाँ वेरी गुड वेरी गुड, बहुत बढ़िया।
सर।
पर्यावरण परिमार्जन में सेवार्थी के समेकित विकास होता है कि यस या no?
Yes sir.
Yes.
Yes Sir.
Yes sir.
आत्मदृष्टि विकास से सेवार्थी ने अपनी शक्तियों, क्षमता और संवेगों को समझने में सहायता मिलती है, that is right. आपको अगर बात करें पहला, दूसरा, तीसरा सारे सही, उपयुक्त सभी।
ये सही है सर, सब सब सही होगा इसमें।
सभी सर।
हाँ। बस पंद्रह मिनट और, चलो थोड़ा सा तेजी से चलते हैं। चलो कथन पर विचार करते हैं। निदान के स्वरूप के अंतर्गत सेवार्थी के विगत जीवन की घटनाओं पर विशेष ध्यान दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर 42 के अगर मैं बात करूं आप लोगों से तो पहला सही जवाब।
Yes sir. Yes sir.
अनुयायी सेवार्थी की समस्याओं का संबंध उसके वर्तमान जीवन से जोड़ने का निदान, समस्याओं का संबंध उसके वर्तमान जीवन से जोड़कर ही निदान करते हैं। बिल्कुल सही, सही, राइट राइट, गुड, ये भी राइट है आपका।
सही है सर।
और उपचारात्मक निदान के अंतर्गत सेवार्थी के कुछ महत्वपूर्ण परीक्षण किए जाते हैं। भाई कौन से महत्वपूर्ण है बताइए जरा। मैं अगर आपसे क्वेश्चन नंबर 42 का जवाब चाहूं तो आप लोग थर्ड वाला जो पॉइंट लिखा हुआ है ये गलत लिखा हुआ है कि उपचारात्मक निदान के अंतर्गत सेवार्थी के कुछ महत्वपूर्ण परीक्षण किए जाते हैं। भाई
किया जाता है सर इसमें।
देखो आप कह रहे हैं किया जाता है, देखो
जाता है।
देखो मैं बताऊं, आप समझो, उपचारात्मक निदान के अंतर्गत सेवार्थी की कुछ महत्वपूर्ण परीक्षण किया जाता है, ये कहना उचित नहीं है, किया जा सकता है ये कहना उचित है,
हाँ।
ये कहना उचित है, ठीक है। यहां पर पॉइंट नंबर थर्ड जी,
जा सकती है लेकिन डेफिनेट नहीं कहा जा सकता है। व्यक्त की जा सकती है लेकिन डेफिनेट नहीं कहा जा सकता है सर।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, तो इसलिए यहां पर ये पॉइंट गलत है आपका। मैंने कहा है कि आप अब गवर्नमेंट में जा रहे हैं, आपको प्रश्न को उसी हिसाब से सोचना है कि प्रश्न कहना क्या चाहता है। प्रश्न ऐसे ही पकड़े जाते हैं। तो भाई महत्वपूर्ण परीक्षण तो होता है, ये बात मैं भी जानता हूं और आप भी जानते हैं, लेकिन क्या हमने सेवार्थी की समस्या वहां पे इंडिकेट की? जब नहीं की तो हम ये बात कहना चाहिए हमें कि हम कर सकते थे या कर सकते हैं। ऐसे शब्दों का प्रयोग सोशल वर्कर सकता वाला शब्द जोड़ता भैया, याद रखिएगा। आप कभी भी नहीं कहोगे कि मैं आपकी समस्या का समाधान कर दूंगा, आपका बच्चा ठीक हो जाएगा। आपको ये बोलना है आपका बच्चा ठीक हो सकता है, आपकी समस्याओं को मॉडिफिकेशन किया जा सकता है। ऐसे शब्दों का आपको यूज में लाना है, बस ध्यान रखिएगा आप सभी लोग ऐसे शब्दों का।
आगे अगर हम बढ़ेंगे और नेक्स्ट पॉइंट पर बात करेंगे और हमारे सामने होगा यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री। कह रहा निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए आप लोग। पहला कहता है कि उपचार से व्यक्ति में मनोसामाजिक समस्याओं के समाधान में सहायता मिलती है। क्या बात करना चाहते हैं बताओ। बिल्कुल सही है, मिलती है, बिल्कुल मिलती है, यस।
Yes sir.
बात करेंगे कि उपचार के उद्देश्य सेवार्थी के सामाजिक स्तर को बनाए रखने में सहायता प्रदान करना होता है, बिल्कुल सही है, राइट है भाई।
Sir.
जाहिर सी बात है उपचार का जो उद्देश्य होता है ना वो सेवार्थी के सामाजिक स्तर को बनाए रखने के लिए सहायता देता है और ये सही है आपका। बात करें कि उपचार प्रविधि का निर्धारण उपचार योजना के अंतर्गत आता है, ये भी तो ठीक ही ठाक है, इसमें कोई दो राय नहीं। बहुत सिंपल सवाल था, इसलिए option number D is the right answer हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री का।
सही।
हाँ सभी ये प्रश्न अब आप लोग करेंगे, मैंने ट्रिक बता दिया है, तरीका बता दिया है। ए आर आपका पहला व्याख्या करेगा, दूसरा व्याख्या नहीं करेगा, तीसरा आपका ए सही होगा, आर गलत हो जाएगा, चौथे में ए गलत हो जाएगा और आर सही हो जाएगा। बताइए जरा एक बार, उपचारात्मक निदान के अंतर्गत सेवार्थी की समस्या का आधार पर उसका वर्गीकरण किया जाता है, यस या नो? फोर्टी फोर करता है भाई, हाँ जी, यस,
Yes sir.
Sir
Yes.
हाँ। और इसके अंतर्गत सेवार्थी की समस्या के शारीरिक, मानसिक कारणों तथा व्यक्तित्व पर उसके प्रभाव और निराकरण का अध्ययन होता है। बिल्कुल ये भी तो ठीक है, हाँ ये भी ठीक है।
Yes sir.
ठीक है सर।
हाँ अब बताओ जरा, व्याख्या है?
Option A sir.
व्याख्या नहीं है?
Yes sir है सर।
Sir है व्याख्या है है सर।
व्याख्या है, चलो अच्छा ठीक है, स्पष्ट करते हैं, आ जाओ करते हैं स्पष्ट। कहता है कि उपचारात्मक निदान के अंतर्गत सेवार्थी की समस्या के आधार पर उसका वर्गीकरण किया जाता है। मैंने कहा क्यों? तो आपने कहा क्योंकि सर इसके अंतर्गत सेवार्थी की जो समस्या है वो शारीरिक भी मिल सकती है, मानसिक भी मिल सकती है, कारणों तथा व्यक्तित्व पर उसके प्रभाव भी मिल सकते हैं और निवारण का अध्ययन भी हो सकता है। तो बिल्कुल हो तो रहा है वर्गीकरण, जहां आप शारीरिक मानसिक रूप से कर रहे हैं, कारणों को और व्यक्तित्व को बता रहे हैं।
बी राइट।
बिल्कुल व्याख्या ऑप्शन नंबर पहला सही है, यहाँ पर है, पहला तो करेक्ट है, इसमें कोई दो राय नहीं है। ऐसे प्रश्नों को करना है। आगे देखिए, सेवार्थी की समस्या का व्यक्तित्व और पर्यावरण के संबंध स्थापित कर निष्कर्ष तक या निष्प-, निष्कर्ष पर पहुंचा जा सकता है। सेवार्थी की बताओ सही है, सेवार्थी की समस्या
बिल्कुल सही है सर, पहुंचा जा सकता है।
सही है सर।
बिल्कुल बिल्कुल पहुंचा जा सकता है। पर कहता है कि व्यक्तिक सेवा, सेवा कार्य प्रणाली में गतिशील निदान का सर्वाधिक प्रचलन है। बिल्कुल बहुत बढ़िया सवाल।
सही है सर।
अब यही बात बता दीजिए, व्याख्या है या नहीं?
यस सर।
नहीं है सर।
कोई बच्चा कह रहा है नहीं है, है या नहीं?
है सर।
अरे यार कहाँ है व्याख्या?
व्यक्ति सेवा
एक में आपसे केस वर्क के बारे में पूछ रहा है, एक में सेवार्थी की समस्या में व्यक्तित्व और पर्यावरण के संबंध में निष्कर्ष की बात हो रहा है, एक तरफ गतिशील निदान की बात हो रही है। अब देखो तो सही कहाँ हो रहे। मैं आपको कंफ्यूज कर रहा था यहाँ पे कि आप शायद अपने वचन पे अटल रहें, है ना, जो सत्य है उसी पे रहें आप लोग।
व्याख्या बिल्कुल नहीं हो रही है, यहाँ पे बी सही है। समझो एक बार अच्छे, देखो यहाँ पे क्या बोला, सेवार्थी की समस्या का व्यक्तित्व और पर्यावरण के संबंध स्थापित करके निष्कर्ष पर पहुंचा जाता है, ये तो ठीक है, ये अलग बात है। और नीचे व्यक्ति केस वर्क की बात कर रहा है, केस वर्क में जो गतिशील निदान है एच एच पर्लमैन का, उसमें जाहिर सी बात है भाई है, तो कैसे व्याख्या कर सकते हो आप लोग? हाँ हाँ या ना तो बोलो भाई साहब।
सर व्याख्या नहीं है।
हाँ, इतना देर से बोलोगे तब तक ट्रेन छूट जाएगी, तेजी से बोलो जल्दी जल्दी। क्वेश्चन नंबर 46 देखो, जिन स्थितियों का व्यक्ति सामना नहीं कर पाता वह उन परिस्थितियों से दूर होने का प्रयास करता है, यस या नो?
तो सर।
Yes sir.
बिल्कुल करता है, बिल्कुल सही बात है।
Yes sir.
सोचने वाली बात है यहाँ पे कि जही जो व्यक्ति उस परिस्थिति का सामना नहीं कर पाएगा वह उन परिस्थितियों से दूर भागेगा भागेगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। और इस प्रकार की स्थिति का पलायन या प्रत्यागमन कहा जाता है। अब देखिए व्याख्या है या नहीं
ये भी व्याख्या भी हो,
भी सही है।
है, समझ गए हो फिर, वेरी गुड, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, समझो अच्छे से। इसी तरह 47 देखो, प्रतिस्थापन द्वारा नवीन लक्ष्यों को पूर्व मान्यता एवं स्वीकृति प्रदान की जाती है, क्या यह बात सत्य है? बिल्कुल सत्य भाई। प्रतिस्थापन के द्वारा क्या होते हैं, नए लक्ष्य को पूर्व मान्यता और स्वीकृति प्रदान करता है प्रतिस्थापन। और फिर कहता है कि इच्छित लक्ष्यों के स्थान पर दूसरे लक्ष्यों को स्थापित प्रतिस्थापना हो की जाती है, सॉरी प्रतिस्थापना है। तो क्या कहना उचित समझेंगे क्वेश्चन नंबर 47 का, क्या ये व्याख्या हो रही है नहीं हो रही है?
हो रही है सर व्याख्या।
हो रही है सर।
बिल्कुल हो रही है, बिल्कुल हो रही है, करेक्ट जवाब है भाई।
जी सर हो रही है।
प्रतिस्थापन का मतलब यही होता है कि नए लक्ष्य को पूर्व मान्यता वगैरह जो है, जो एक्सेप्ट वगैरह आपने अनुमोदन वगैरह की प्रक्रिया संचालित किया है SAMAJ KARY में, उसको कर लीजिए, वही प्रतिस्थापन होता है। और फिर कह रहा है आपसे कि जो लक्ष्य आपने बना लिया अपने स्थान पे मान लो, उन्हीं पर दूसरे लक्ष्यों को आप स्थापित कर देते हैं, तो उसको हम लोग बोल देते हैं प्रतिस्थापन। भाई एक की जगह दूसरे नाम को रख दिया, प्रतिस्थापन कर दिया, वो तो गया सही। बस सिंपल सी सवाल था और ये सवाल इंपॉर्टेंट है, इस पे आप लोग स्टार लगा लीजिएगा बढ़िया से, स्क्रीनशॉट लेना हो तो ले लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 48 की अगर मैं बात करूं आप लोगों से तो प्रतिगमन, अरे प्रतिगमन तो मैंने आप लोगों को बताया है, बताइए जरा, हीनता एवं अक्षमता की भावना के प्रति सुरक्षात्मक क्रिया क्या कहलाती है? क्वेश्चन नंबर 48 का आपका जवाब आपके सामने।
सर ऑप्शन
भाव कल्पना प्रभाव कल्पना प्रभाव
कल, कल्पना प्रवाह, अरे वाह क्या बात है, शाबाश। इच्छित मूल्य लक्ष्यों के स्थान पर दूसरे लक्ष्य को प्रतिस्थापित करना क्या कहलाते हैं?
प्रतिगमन सर प्रतिगमन।
प्रतिस्थापना,
प्रति
ये प्रतिस्थापना हो।
हाँ
सर प्रतिस्थापना।
प्रति देखो यहाँ पे इच्छित की बात हो रही थी ना, इच्छित मूल लक्ष्य के स्थान पे दूसरे लक्ष्य जो बन रहे हैं, प्रतिगमन बन रहे हैं ना, तो
प्रतिगमन हो रहा, प्रतिगमन,
प्रति
हाँ प्रतिगमन बन रहा है ये तो।
प्रतिगमन हो रहा।
अगर मैं बात करूं वास्तविक स्तर के निम्न स्तर पर, निम्न स्तर का कार्य जो व्यवहार करेगा वो क्या बनेगा?
स्थापन।
पत, प्रतिस्थापना प्रतिस्थापना।
प्रतिस्थापन।
ये प्रतिस्थापन। भाई जाहिर सी बात है, यहाँ पे अगर हम बात कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर जो है 48 में, तो अगर मैं आपसे बात करूं कि जो यहाँ आपका दिया गया है ये आपका वास्तविक स्तर को निम्न स्तर के व्यवहार को ही प्रतिस्थापन कहते हैं। और यथार्थता से हटकर स्थितियों का जब निर्माण करते हो तो क्षतिपूर्ति।
क्षतिपूर्ति सर क्षतिपूर्ति।
क्षतिपूर्ति।
बता दीजिए ऑप्शन कौन सा गया correct?
Option B.
B, very good, शाबाश। ये होता है सवाल। फिर प्रति प्रतीकीकरण क्या होता है? प्रतीकीकरण क्या होता है? प्रतीकीकरण का मतलब क्या एक प्रकार का स्थापन हो सकता है? नहीं। क्या व्यक्ति के द्वारा समाज में कम स्वीकृति इच्छाओं को संवेगात्मक संतुष्टि का प्रयत्न हो सकता? नहीं। एक व्यक्ति के प्रति उत्पन्न संवेगों को दूसरे व्यक्ति के प्रति व्यक्त करना प्रति क्या हो जाएगा? प्रतिकरण हो जाएगा।
करण है सर, ये यही है, एक व्यक्ति के प्रति उत्पन्न।
ठीक है सर।
भाई मैं अगर आपसे यहाँ पे बात करूं, नहीं नहीं नहीं, एक व्यक्ति के प्रति उत्पन्न संवेग और दूसरे के प्रति व्यक्त करना प्रति नहीं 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 नहीं, अपनी असफलता को कष्टदायक भावनाओं को दूसरों को आरोपित कर देना। बताओ भैया, ये तो ये तो सही होगा ना?
Yes sir.
हाँ ये सही होगा आपका, ये सही है। और अगर हम बात करें विस्थापन, विस्थापन क्या होता है? विस्थापन तो एक प्रकार का स्थान,
एक प्रकार का
एक व्यक्ति
हाँ, आपने घर पे आए, बच्चों को खूब डांट लगा दिया है ना भाई, फीमेल हस्बैंड और मेल वाइफ को, विस्थापन।
स्थान।
प्रक्षेपण क्या हो गया आपका? प्रक्षेपण क्या हो गया कि व्यक्ति के द्वारा स्वीकृ-, कम स्वीकृति इच्छा को संवेगात्मक जो है संतुष्टि का प्रयत्न करना।
व्यक्ति द्वारा समाज में कर।
और उदात्तीकरण क्या हो जाता है जरा बता दीजिए। यही तो है एक व्यक्ति के प्रति उत्पन्न संवेग, है ना, यही है। बताओ जरा एक बार सही जवाब क्या होना चाहिए यहाँ पर ऑप्शन में।
Option C sir.
C, very good, C.
sir C C.
चलो एक और सवाल देखते हैं इधर, आगे चले और सवाल लेते हैं। देखो, मनोनाटक उपचार प्रविधि 1847 में मोरोन द्वारा विकसित किया गया था। क्वेश्चन नंबर 50 आपके सामने है भाई, आपके सामने है क्वेश्चन नंबर 50। आपका जवाब आना चाहिए कि ये मनोनाटक उपचार प्रविधियां ना गलत है। और ये आपने एक समाजमिति सुना है जेल मोरोनो का नाम?
सर।
नहीं सुना? समाजमिति नहीं सुना है आप लोगों ने?
समाज मिति तो सुना है सर।
समाजमिति, हाँ, समाजमिति मापन है जेएल मोरोनो का।
सुना है सर, सुना।
Okay sir.
हाँ, वो मापन की प्रक्रिया है। तो मैं आपसे कहूंगा कि जेएल मोरोनो का तो नाम आता है, परंतु ये 1900 में आता है, 1946 में, ना कि 1847 में, इसलिए गलत है नाम।
ठीक है।
ये गलत है।
तो चलिए बड़ी दिक्कत है।
और फिर कह रहा कि इस उपचार प्रविधि में सेवार्थी को प्रतिदिन की जीवन संबंधी परिस्थितियों में रखा जाता है, बिल्कुल राइट है। तो भाई यहाँ पे देख लीजिए, ए गलत है, आर सही, कौन सा ऑप्शन गया बोलो जल्दी।
Option D sir.
D, very good, बहुत बढ़िया। बताओ जरा, कथन कहता है कि समूह उपचार सेवार्थी की कठिनाइयों तथा लोगों के साथ उनके सांवेगिक रूप से व्यवहार करने में जो क्षमता है उस पर निर्भर करता है। देखिए शायद किसी के यहाँ से बैकग्राउंड आवाज आ रही है, शायद वो बात कर रहे हैं, सर म्यूट हो जाइए। क्वेश्चन नंबर अगर मैं बात करूं आपसे कि 51 में कह रहा है कि समूह उपचार सेवार्थी की कठिनाइयों तथा लोगों के साथ उनके सांवेगिक रूप से व्यवहार करने की क्षमता पर निर्भर करता है, तो आप लोगों का जवाब होना चाहिए यस, होता है।
सही है सर।
हम्म। वहीं अगर बात करूं कि इस प्रणाली में समूह को उपचारात्मक इकाई के रूप में प्रयोग करके रोगी का पुनर्स्थापन किया जाता है, तो भी आप कह दीजिएगा यस।
सही है सर।
अब बता दीजिए व्याख्या, व्याख्या
हो रही है सर।
हो रही है सर।
बिल्कुल हो रही है, इसलिए आपका ये राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। बात करें प्रयोगात्मक उपचार प्रणाली ऑस्टिन की देन मानी जाती है क्या, यस या नो? प्रयोगात्मक उपचार प्रविधियां बहुत इंपॉर्टेंट सवाल, ऑस्टिन का नाम आता है, राइट, करेक्ट है ये।
Yes sir.
हाँ, और अपनी प्रकृति से यह संबलात्मक तथा अंतर्दृष्टि उपचार का मिश्रण माना जाता है प्रयोगात्मक उपचार को, तो आप लोग जवाब दीजिएगा यस। और मैं आपको बता दूं व्याख्या भी होगी यस, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए अगेन सत्य हो जाएगा। कार्ल रोजर्स का नाम सुना होगा आप लोगों ने। कार्ल रोजर्स कहते हैं कि उपचारात्मक साक्षात्कार के प्रकारों का विशेष ध्यान दिया है। क्या दिया है? विशेष ध्यान दिया है। क्या ये बात ठीक ठाक है? बिल्कुल ठीक ठाक है, राइट है ये। और अगर मैं बात करूं कि यह उपचार प्रणाली वस्तु केंद्रित और ऐतिहासिक परिस्थिति पर विशेष ध्यान देती है, क्या यह राइट है?
सही है सर।
और कोई बच्चा, और कोई बच्चा बताएगा मुझे
तो गलत है।
कैसे गलत, कैसे
ऐतिहासिक ऐतिहासिक परिस्थिति।
है? ऐतिहासिक परिस्थिति है, राइट है ये, ये राइट है। बताओ गलत अगर बताओ हो तो कैसे, जल्दी बताओ कोई, मैं चलूं बताऊं फिर। ये वस्तुनिष्ठ ने, वस्तु केंद्रित नहीं है, व्यक्ति केंद्रित है, क्लाइंट केंद्रित है। यही चीज आप ध्यान नहीं दे रहे हो। मैं कह रहा हूं एक एक चीजों पर ध्यान दो। क्लाइंट सेंट्रल थेरेपी में बात करता है ये, that is right है। ये वस्तु की बात करता है, वस्तु मतलब होता है क्या? ऑब्जेक्ट। उस पर कहां बात किया इसने? किया है कहीं, देखा है, सुना है?
नहीं सर, व्यक्ति परक
पर जब व्यक्ति परक है, व्यक्ति परक तो है ही है सर, उसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन आपको यही सोचना था, मुझे यही बताना था आपको, ऐतिहासिक परिस्थितियां हैं, ये बात ध्यान रखिएगा, ऐतिहासिक परिस्थिति बात किया है उसने।
समूह कार्य में लिखा है।
तो दैट अगर मैं आपसे बात करूं यहाँ पे तो ए सही है, आर गलत है, बताओ किस ऑप्शन में था ए सही आर गलत?
ए सही आर गलत, ऑप्शन नंबर सी, सी तो था, बोलो ना।
जी सर।
जी
हाँ, तो इसलिए आप ध्यान रखो, प्रश्न को नहीं ध्यान दे रहे हो। अभी भी कुछ बच्चे ऐसे हैं, मैं बार बार कह रहा हूं शब्दों को समझो, वाक्य को समझो, और नहीं समझ रहे हो, वही गलती कर रहे हो आप। आगे देखो क्वेश्चन नंबर 54, हस्ता, अगर हम बात करें हस्तादि प्रयोग प्रविधिक प्रयोग एक विधि मानी जाती है। क्वेश्चन नंबर 54, क्वेश्चन नंबर 54 मैं आपसे कहूं ये सही है। हस्तादि प्रयोग जो होता है वो एक मेथड होता है, एक विधि होता है, जहां पे जो असामाजिक तथ्य होते हैं व्यक्ति के अंदर उसको हम हतोत्साहित करते हैं। हतोत्साहित का मतलब ये मत समझ लेना कि बहुत उससे मोटिवेशन दे रहे हैं, अरे ठीक, उसको कम करने की बात करते हैं। हतोत्साहित का मतलब बार बार बताओ, हतोत्साहित जिस ऑप्शन में लिखा रहेगा वो option negative point of view से सोचना होगा। तो क्वेश्चन नंबर अगर मैं 54 की आप लोगों की बात करूं तो यहां पे जो है हस्तादि प्रयोग जो होता है प्रविधि प्रयोग की विधि मानी जाती है, और ये आपका राइट है।
मोरलाइज
मनोचिकित्सा मनो मनोविश्लेषण की अपेक्षा विस्तृत है, क्या बात सत्य है? क्वेश्चन नंबर 54, 54 गलत है ये तो। मनोचिकित्सा मनोविश्लेषण की अपेक्षा विस्तृत है। विस्तृत का मतलब क्या होता है भाई? व्यापक, एक्स, हाँ, बड़े लेवल पर।
हाँ
तो मनोचिकित्सा मनोविश्लेषण की अपेक्षा थोड़ी ना हो सकता है बड़ा, गलत है ये। फिर बताइए सकारात्मक जोड़ तोड़ का उपचार, पता है जोड़ तोड़ का मतलब होता है मॉडिफिकेशन करके, परिवर्तन करके उपचार के उद्देश्यों को प्रभावित करती है, क्या ये बात ठीक लग रही है? सकारात्मक जोड़ तोड़ जो होता है वो उपचार के उद्देश्यों को प्रभावित करती है।
नहीं सर।
भाई उद्देश्यों को प्रभावित करने का मतलब यहाँ पे अगर हम आपसे बात करें तो वो निगेटिव पॉइंट की बात कर रहा है, निगेटिव पॉइंट की बात कर रहा है। तो क्वेश्चन नंबर 54 का ऑप्शन नंबर केवल पहला सही है, बाकी सारे गलत हैं, है ना, बाकी सारे गलत हैं, इसलिए ऑप्शन नंबर ए करेक्ट रहेगा यहाँ पर। 55 निम्नलिखित में से विचार करिए कि मनोचिकित्सा का प्रमुख उद्देश्य मानसिक और मनोवैज्ञानिक स्वास्थ्य प्राप्त करने में व्यक्ति की सहायता करना होता है, क्या ठीक है?
Yes sir.
सही।
Yes sir.
सही है सर।
अगर आप इस बात को सत्य कहते हैं तो अच्छी बात है। बात करते हैं कि अंतर्दृष्टि उपचार विधि कठिनाइयों के उत्तरदायी वास्तविक कारकों के बोध एवं प्रकटन पर निर्भर करता है, यह भी आपका सत्य है।
सही है।
सही है।
और प्रयोगात्मक उपचार प्रणाली ऑस्टिन की देन है, यह भी बात आपकी सही है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही जाएगा।
सही है।
बस जो सवाल आप लोग समझ जाते हो दोबारा तो गलती नहीं करते हो, इससे तो ये तय हो गया है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 56, निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। संबल उपचार की एक महत्वपूर्ण प्रक्रिया है, क्या इस बात से आप सहमत हैं? बिल्कुल हाँ।
सही है सर।
Yes yes sir.
और इससे सेवार्थी के मन की शंका और भय दूर होता है, बिल्कुल
सही है।
सही सही है।
सत्य है। और उसमें एक विकास विकसित होता है कि उसकी समस्या का समाधान हो जाएगा, बिल्कुल सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
सही है। हो जाएगा।
बहुत बढ़िया, सही। ऐसे ही प्रश्न को पढ़ना। प्रश्न जब आपको बता दूं मैं, जब प्रश्न आप बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, मन से पढ़ेंगे और प्रश्नों को एक दूसरे शब्दों से रिलेट करते हुए पढ़ेंगे तो प्रश्न आपके गलत नहीं होंगे, याद रखिएगा।
समाज कार्य क्षेत्र में
जैसे क्वेश्चन नंबर 57, समाज कार्य क्षेत्र में सर्वप्रथम मैरी रिचमंड ने समस्याग्रस्त व्यक्ति की सहायता की भूमिका पर बल दिया था, क्या ये बात सत्य है?
गलत है।
गलत है?
वही गलत है सर।
सही है।
सर मैरी रिचमंड तो ग्रुप में।
कैसे? आ?
नहीं सर सही है।
कि कोई महान भाव ने बोला है मैरी रिचमंड का नाम ग्रुप में,
ये सर सही है।
नहीं सर वैयक्तिक
केस वर्क में आता है ना सर उनका नाम।
केस वर्क में आते हैं।
केस वर्क में आते हैं, तो इसका मतलब वो समाज कार्य में नहीं आएगा कहीं पर भी, के, केवल केस वर्क में ही आएगा।
यस सर आएगा आएगा आएगा। नहीं सर
सर सही है ऑप्शन।
अरे
सही
The mother of case work.
परसों चौदह दिन, मतलब तीन से चार दिन बचे हैं, पेपर है, और ऐसे विचार करोगे है ना तो अच्छा नहीं है आप सबके लिए। समाज कार्य क्षेत्र में सर्वप्रथम की बात हो रही है, मैरी रिचमंड महोदय ने समस्याग्रस्त व्यक्ति की जब बात कर लिया तो इसका मतलब था ये केस वर्क की सहायता भूमिका पर बल देता है। ऑप्शन नंबर आपका पहला सत्य हो जाएगा। अरे भाई क्यों नहीं डीप में सोच पाते हैं आप लोग? डीप में सोचने वाली बात भी नहीं, जब खुद पेपर में लिखा हुआ है कि समस्याग्रस्त व्यक्ति, तो क्यों हमें जरूरत सोचना है उसमें? बता रहा है केस वर्क में, मैं केस वर्क में हूं और उसके जनक है वो, माता के नाम से जानी जाती है, वो बता रही है कि खुद हमें ऐसे है, आप तब भी गलत कर रहे हो। मनोविश्लेषणात्मक उपचार के अंतर्गत पर्यावरणीय जोड़ तोड़, देखिए वहां पे सकारात्मक जोड़ तोड़ था, मैंने बताया था थोड़ा सा कि पर्यावरण जोड़ तोड़ को क्या करता है, समस्याओं के समाधान के लिए उपयोग में लाता है, लेकिन ये आता है कहां पर, मनोविश्लेषणात्मक उपचार में आता है। क्या कहना उचित समझेंगे 57 का, बोलो सही है?
लग रहा है सर ये।
सही है।
सही है सर।
हाँ सही है ये भाई। मनोविश्लेषणात्मक जब उपचार आप करते हैं ना तो उसी के अंतर्गत पर्यावरणीय जोड़ तोड़ आता। पर्यावरणीय जोड़ तोड़ का मतलब होता है मॉडिफिकेशन। आपने क्या कर दिया, लचीलापन बनाकर भाई कि अगर सेवार्थी में समाधान नहीं हो पाया तो दूसरी टेक्निक लगा दो ना। जोड़ पर्यावरण में मान लीजिए वहां पे अगर बच्चा पढ़ रहा था, वहां पे एक छोटा भीम का पेपर लगा हुआ है, चार्ट पेपर लगा हुआ है, बस निकाल दो इसको, हटा दो, पर्यावरण जोड़ तोड़ हो गया, बन गया। सही से बच्चा अगर नहीं बैठ के ध्यान दे पा रहा तो उस बच्चे को आगे बैठा लो, ध्यान देगा पढ़ाई पर, हो गया पर्यावरण जोड़ तोड़। इसी को तो बोलते हैं मनोविश्लेषणात्मक उपचार। बात करेंगे व्यक्तित्व के समायोजन स्थापित करने के लिए पर्यावरण, व्यवहार और मनोवृत्तियों में शोधन अमहत्वपूर्ण है। देखिए भाई
गलत है सर।
गलत है सर।
यहां अगर ये अमहत्वपूर्ण ना लिख के महत्वपूर्ण लिख दिया होता तो सत्य हो जाता।
हो सकते हो
सर सर सही है।
केवल एक अक्षर जोड़ा है, और जिसकी वजह से यहाँ पे पूरा सवाल पैटर्न कर दिया चेंज। तो याद रखिएगा ऐसे सवाल का यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, पहला और दूसरा। प्रश्न मैं बार बार कह रहा हूं, ध्यान से पढ़ो, अभी भी ध्यान बहुत बच्चे कम दे रहे हैं। क्वेश्चन नंबर आगे बढ़ेंगे, ऑप्शन आपको मालूम है कूट, बढ़ेंगे 58 पे। मानसिक रोगियों के पुनर्वास, पुनर्वास तो आप लोग इतना अच्छे से जानते हो कि पूछो ही मत। बताओ कि मन चिकित्सा सामाजिक कार्यकर्ता का योगदान रहता है, यस या नो में जवाब दीजिएगा।
Yes sir.
Yes sir.
रहता है सर।
बिल्कुल शाबाश। बात करेंगे मनोचिकित्सकीय सामाजिक कार्यकर्ता शिक्षण संस्थानों में छात्रों को मानसिक स्वास्थ्य और मानसिक रोगों पर व्याख्यान देकर शिक्षा में हाथ बटाते हैं।
Yes sir sir सही रहेगा।
बिल्कुल बटाते हैं। अच्छा पता है आपको, कुछ बच्चे तो ऐसे होंगे कि अगर मैं पढ़ रहा हूं यहां तक तो ठीक चल रहे होंगे, और जब लंबा चौड़ा दिखता होगा तो भूल जाते होंगे पिछला वाला अक्षर भी। ऐसा नहीं करना है। अब देखो कैसे लेके चलना माइंड में, ये भी बताता हूँ, सुन लो ध्यान से अच्छे से। क्या करना है आप लोगों को, मन चिकित्सकीय सामाजिक कार्यकर्ता बोला तो तुरंत अपने आप को सोचो ना क्या दिक्कत हो रही है। अरे आप तो है ही हो MEDICAL SOCIAL WORKER, तो अपने आप को रख लो वहां पे, और जैसे ही अपने आप को वहां पे रख लोगे अब फिर अपने से करो सवाल। कह रहा है कि शिक्षण संस्थानों में छात्रों को मानसिक स्वास्थ्य और मानसिक रोगों पर व्याख्या देकर शिक्षा में हाथ बटाएगा, तो क्यों नहीं आप नहीं बटाओगे हाथ? जब अपने आप को रखो तो बटाओगे ना, तो कहाँ भूला? कुछ नहीं भूलेगा। यदि जब अपने आप को रख के सोचोगे तब कभी जिंदगी में नहीं भूलेगा। अगर सोचोगे कि मैं प्रश्न कर रहा हूं और ये कौन सा प्रश्न आ गया, खूब विचार मनन करना शुरू कर देना, गलत हो जाएगा और पिछला वाला भूल जाएगा, आगे वाला पढ़ते चले जाओगे। अपने आप को रखो और सोचो और पढ़ते जाओ, देखो ऑटोमेटिक सवाल सही जाएंगे। तो 58 का सही जवाब क्या देना चाहेंगे आप लोग बताओ? व्याख्या हो रही है नहीं?
ठीक है।
व्याख्या हो रही है नहीं?
Yes sir.
हो
हो रही सर।
58 की व्याख्या हो रही है आप लोग बता रहे हैं। चलो अब मैं बताता हूं व्याख्या नहीं हो रही कैसे, ध्यान से सुनो। क्वेश्चन नंबर 58 में आपसे क्या बोला, यहां पर आपसे ये बोला कि मानसिक रोगियों के पुनर्वास में मन चिकित्सकीय सामाजिक कार्यकर्ता का योगदान रहता है। ये बात ठीक है, ये बात कर रहा है रिहेबिलिटेशन में, ठीक है भाई, हम मानता हूं कि मानसिक रोगी अगर है कोई व्यक्ति, उसको तो MEDICAL SOCIAL WORKER क्या करता है, उसको पुनर्वास कर देता है, पुनर्वासित करके समाज के मुख्य धारा जोड़ देता है। फिर दूसरी बात कह रहा है कि मन चिकित्सकीय सामाजिक कार्यकर्ता शिक्षण संस्थान आ गया यहाँ पे, तो भाई कहाँ पे तुम लोग इसको रिलेट कर रहे हो? मानसिक रोग पुनर्वास एक तरफ करें, भाई शिक्षण संस्थान में भूमिका निभा रहे हो। चलो फिर शिक्षण संस्थान में छात्रों की बात किया गया तो वहां पे बात किया गया मानसिक स्वास्थ्य, मानसिक रोगियों की व्याख्या देने की बात की गई, शिक्षा में हाथ बटाने की बात की गई, तो कहां से व्याख्या बोलो?
सर नहीं है व्याख्या।
जब व्याख्या नहीं हो तो क्यों बोलते रहते हो? कितनी बार समझाऊं बताओ? अब सामने होते तो कुछ ना कुछ तो पिटाई हो ही जाती है कि नहीं?
जी सर।
चलो आगे ध्यान से देखो, अभी गलती मत करना कोई भी। 59 देखो, मानसिक रोगों के कारण लक्षण और संलक्षणों का ज्ञान मनोचिकित्सकी के लिए अनिवार्य होता है, यस या नो?
सही है।
बिल्कुल
सही है।
यस होना चाहिए।
बिल्कुल होना चाहिए सर, बिल्कुल होना चाहिए, राइट। क्यों? अब मैंने कहा भाई क्यों, तो आपने जवाब दिया मुझे, कहा कि क्योंकि सर इस प्रकार के ज्ञान से तो वह न केवल रोग का निदान कर सकता है बल्कि बहुत मात्रा में उपचार भी तो सहायक कर सकता है, मतलब मदद भी दे सकता है उपचार के माध्यम से, ट्रीटमेंट के माध्यम से। तो, तो मैं आपसे ये कहना चाहूंगा कि पहले तो ये बताइए कि पहला सत्य है, यस।
सत्य है सर।
दूसरा मुझे बताइए कि ज्ञान से वह न केवल रोग का निदान करेगा बल्कि बहुत मात्रा में उपचार में भी सहायक होगा, यस या नो?
यस।
यस।
यस सर होगा।
Yes sir.
तो आप मुझे बताइए यहाँ पे सही है या गलत है?
सर दोनों सही है।
व्याख्या, व्याख्या,
सही है।
क्या कर रहा है सर?
व्याख्या।
यस
व्याख्या भी कर रहा है क्योंकि लगा रहा हूँ।
व्याख्या हो रही है।
हाँ, ये देखा आपने एक ट्रिक पकड़ लिया था, क्योंकि मैंने आपको बताया भी कि क्योंकि एक बहुत बढ़िया तरीका है, ट्रिक है सवाल ऐसे सवाल को समझने के लिए, और ये सही तरीके से व्याख्या कर रहा है क्योंकि वजह से ये ऑप्शन में व्याख्या हो रही है। यदि ये आपको हो जाए ना तो कभी आप सवाल गलत कर ही नहीं पाएंगे। ऐसे सवाल तो हंड्रेड टेन परसेंट गारंटी में लेता हूं, जिस दिन समझ जाएंगे गलत हो ही नहीं सकता आपका। आगे बढ़िए और नेक्स्ट सवाल लीजिए। क्वेश्चन नंबर साठ, ये प्रश्न एक बार आ चुका हो, दोबारा से आया हुआ है। उन्नीस सौ पचास और इक्यावन में Tata institute of social science में स्नातकोत्तर स्तर पर मनोचिकित्सकीय समाज कार्य का प्रशिक्षण प्रारंभ किया गया था, यस या नो?
यस।
वेरी गुड, शाबाश, बहुत बढ़िया। फिर कारण में कहता कि यह प्रशिक्षण से संबंधित दो प्रमुख संस्थाएं थी, रांची और बेंगलोर। क्या बात सही है
सही है सर।
सर।
सही है।
हाँ है।
भाई? ये बता दो कहाँ राष्ट्र, ये दो संस्थाएं तो टाटा इंस्टीट्यूट की बात कर रहा है और फिर आप कह रहे हो दो संस्थाएं हैं।
यस सर गलत।
गलत है।
से संबंधित नहीं है सर।
भाई कुछ कैसे कर रहे हो, मुझे समझ ही नहीं आ रहा। भाई मैंने आप लोगों को रांची ओची में मानसिक के बारे में पढ़ाया है, मानसिक संस्थान वगैरह है, अब कहाँ से कहाँ जोड़ देते हो आप लोग बताओ।
मानसिक हाँ।
वो हॉस्पिटल है,
मगर सर ये बोल रहा है इस प्रशिक्षण से संबंधित।
हाँ सर गलत है।
वो हॉस्पिटल, ये कहाँ इंस्टीट्यूट है, ट्रेनिंग गलत कर रहे हो। फिर अभी देखो अच्छा नहीं होगा आप सबके लिए। क्वेश्चन नंबर अगर मैं साठ की बात करूंगा तो ए गल, ए सही है, आर गलत है। ऑप्शन में देखो कहाँ सही है, ए सही आर गलत है, ऑप्शन नंबर सी है, ऑप्शन नंबर सी जाएगा यहाँ पे सवाल, है ना, सी गलत मत करो। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन, मानसिक रोगी के निदान तथा उपचार के लिए रोगी के विषय में पूर्ण जानकारी प्राप्त करना आवश्यक होगा या नहीं?
सर।
सत्य
यस सर।
होगा, बिल्कुल सही होगा, होगा। बात करेंगे अगर हम लोग यहाँ पे दूसरे पर कि इसके लिए आवश्यक है कि सूचनादाता का ठीक से चयन किया जाना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए भाई, ये भी सही है।
सही है सर।
हाँ, अब मुझे जरा मुझे बताइए यहाँ पे व्याख्या हो रही है या नहीं हो रही है?
होना चाहिए।
इसके लिए क्योंकि यस
क्या
हो रही है सर।
क्योंकि सर हो रही है।
बिल्कुल हो रही है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शाबाश। मानसिक रोगी के निदान और उपचार के लिए रोगी के विषय में पूर्ण जानकारी प्राप्त करना आवश्यक होता है, क्योंकि इसके लिए आवश्यक है सूचनादाता का ठीक से चयन किया जाना।
हाँ। इसलिए
और हो गया व्याख्या, बस सिंपल सी बात है, कुछ करने की जरूरत नहीं है। क्वेश्चन नंबर 62 कहता है कि उन्नीस सौ तेरह में बोस्टन साइकोपैथी चिकित्सालय के निदेशक पद पर सु मैरी गैरेट की नियुक्ति की गई थी, यस या नो?
Yes sir.
होगा, चलो ठीक है, सही मान लेते हैं। बताओ ये सू मैरी गैरेट न्यूरोलॉजिस्ट थी?
नहीं।
सर वो थी पीडियाट्रिक।
क्या थे बताओ?
सर बच्चों वाले डॉक्टर।
बच्चों के डॉक्टर थी? क्या थी? अभी देखो किसी ने बोला फिर चुप हो गए। अब बोलो ना, बोलते रहा करो। अरे भाई ये तो साइकोपैथी चिकित्सालय के निदेशक पद पे थी। क्या करते रहते हो आप लोग? निदेशक पद पे थी ना ये, डायरेक्टर थी ना ये, तब
जी जी जी।
Doctor थे सर।
फिर कैसे कह रहे हो इसको न्यूरोलॉजिस्ट? इतना मनन करोगे और पांच छह सेकंड ले लेते हो मेरा। आगे बढ़ो। क्वेश्चन नंबर 63, भारत में सर्वप्रथम 1907 में मनोचिकित्सकीय सामाजिक कार्यकर्ता की नियुक्ति की गई थी। क्वेश्चन नंबर 63, ये देख लीजिए भाई साहब, ये सही लग रहा है क्या?
नहीं सैंतीस में हुई सैंतीस में
तो उन्नीस सौ पाँच
देखो किसी ने अभी बताया 1905, अरे 1937 है, 1905 में चिकित्सा समाज कार्य है।
वो सैंतीस में हुआ था क्योंकि छत्तीस में तो स्थापना हुई थी उसको।
हाँ 1937 में मनोचिकित्सकी है और 1905 में MEDICAL SOCIAL WORK है। अब ये कहां से कहां जोड़ते हो आप लोग, ये गलत कर देते हो आप लोग, कैसे पढ़ाई कर रहे हो? ये आप काटो इसको, ये गलत है। बंबई में चाइल्ड गाइडलाइन क्लिनिक की नियुक्ति की गई थी, क्या बात ठीक है? सही तो है ये, मुंबई में तो थे, हाँ है ना, तो सही तो है।
सही है।
तो मैं आपसे कहूंगा 63 में ए गलत हो गया, आर सही हो गया, और इस वजह से 63 का जो सही जवाब चला जाएगा वो डी की तरफ चला जाएगा। डी में शायद, डी में शायद नहीं, 110% वही है। देखो डी, ए गलत, आर सही। थोड़ा और अच्छे से करो, और अच्छे से करो, अभी अच्छे से नहीं आ रहे हो आप लोग, पहले चल रहे थे अब गड़बड़ हो रहे हो सभी सभी। 64 देखो, मनोचिकित्सकी समाज कार्य समाज कार्य की एक विशिष्ट शाखा के रूप में है, यस या नो? हाँ बिल्कुल सही है।
यस। यस।
फिर कहते हैं कि इस शाखा में समाज कार्यकर्ता मनोचिकित्सा विज्ञान के प्रारंभिक ज्ञान से मुक्त होता है भाई, यस, ठीक, ठीक है, ठीक है, सही है, दोनों सही है, प्रारंभिक ज्ञान से मुक्त होता है। अब मुझे बताओ, जो मेडिकल, जो साइको MEDICAL SOCIAL WORK है, जहां पे समाज कार्य की एक विशिष्ट शाखा के रूप में हम लोग जानते हैं सन 1937 से, फिर उन्हीं शाखा में सामाजिक कार्यकर्ता जो है मनोचिकित्सा विज्ञान के प्रारंभिक ज्ञान से मुक्त होता है, तो क्या ये दोनों सही सुटेबल वर्ड या सेंटेंस बना रहे हैं?
नहीं सर।
कैसे सर? मैं कह रहा हूं एक विशिष्ट शाखा के रूप में आ गया, और वो विशिष्ट शाखा में तो ये बातें तो साफ शब्दों में बता दूं तो ये चीजें थोड़ी थी कि विशिष्ट शाखा यही है कि मनोचिकित्सा विज्ञान के प्रारंभिक ज्ञान से मुक्त होना है, वो यही बात नहीं है ना, एक ही बात तो नहीं है।
मुक्त
मतलब अगर हम बात करें प्रारंभिक ज्ञान से मुक्त होना, मतलब केवल प्रारंभिक ज्ञान ही लेना है, निदान उपचार वगैरह मत करो, उसका हो गया आपका काम। अध्ययन आपने कर लिया, सेवार्थी का काम हो गया कंप्लीट। अध्ययन आपका शामिल है, ये बात टेन परसेंट सही है, हंड्रेड टेन परसेंट। बट इसका मतलब ये नहीं हुआ कि आप उसके साथ काम वहीं तक करेंगे। उसके काम आपको आगे करना है, निदान करना है, उपचार करना है, मूल्यांकन करना है, समाप्ति करनी है, प्रतिपुष्टि देना है आप लोगों को। ये सारी चीजें होती है। मैं आपसे कहूंगा दोनों सत्य हैं, परंतु व्याख्या नहीं है। क्वेश्चन नंबर 64 का ऑप्शन नंबर बी जाएगा सही, बी जाएगा सही। क्वेश्चन नंबर 65, मनोचिकित्सकी समाज कार्य की शाखा की उत्पत्ति 20वीं शताब्दी से प्रारंभ हुई थी। अच्छा, 1937 अगर लिखा हुआ है तो लोग ये ऐसे भी सोच सकते होंगे कि भाई ये तो 1937 है, 20वीं शताब्दी पूछा तो फिर कहाँ इससे मैच किया, तो 19वीं शताब्दी हुआ। नहीं, आपको बताना यहाँ पे 1937 जो है ना वो 20वीं शताब्दी के अंतर्गत आ जाता है, इसलिए याद रखिए उन्नीस क्वेश्चन नंबर पैंसठ जो होगा ना वो सही जवाब रहेगा। अब याद रखिएगा कि पेपर में अगर 19वीं शताब्दी या सॉरी 20वीं शताब्दी पूछेगा तो आपका दिमाग हमेशा कल क्लिक करना चाहिए 1937 पे, यानी 1900 से ही क्लिक करना चाहिए, ये बात आप ध्यान रखिएगा। तो इसका सही जवाब रहेगा ये। वर्ष 1905 के दौरान में न्यूरोलॉजिकल क्लिनिक के प्रभारी द्वारा एक पूर्वकालिक सामाजिक कार्यकर्ता की नियुक्ति की गई थी। क्वेश्चन नंबर 65 बता रहा है आपसे ऐसा बात। हाँ ठीक है भाई, मानते हैं और ये सत्य भी है। 1905 में ऐसी बात अगर हमने कहा था भाई, प्रश्न में क्या था, प्रश्न में तो यही पूछा गया न्यूरोलॉजिकल क्लिनिक के रूप में, तो न्यूरोलॉजिकल क्लिनिक वही होते हैं जो चिकित्सा समाज कार्य के होते हैं, है कि नहीं? बात समझ नहीं आया क्या? नहीं समझ आया तो बोलते भी तो नहीं आप लोग हो, बोलो, समझ, समझ में आया?
सब नहीं सर आप बता दीजिए।
अच्छा जी चलो देखो, यहां मैंने आपसे कहा कि जो 1905 की प्रक्रिया है ना, वो 1905 की प्रक्रिया आपको बताती है कि एक MEDICAL SOCIAL WORK की नियुक्ति की, एक MEDICAL SOCIAL WORK की नियुक्ति की। तो मैं आपसे कहूंगा कि मैसाचुसेट्स जनरल हॉस्पिटल का नाम सुना होगा। मैसाचुसेट्स जनरल हॉस्पिटल में समाज सेवा विभाग की स्थापना की गई थी 1905 में, और उसी विभाग में कार्यकर्ता को अस्पताल के न्यूरोलॉजिक क्लिनिक में रोग के सही निदान और प्रभावी उपचार के लिए नियुक्त किया जा गया। और इसी दौरान न्यूरोलॉजिक क्लिनिक के प्रभारी द्वारा पूर्वकालिक सामाजिक कार्यकर्ता की नियुक्ति की गई थी और इसी कार्यकर्ता को आवश्यक प्रशिक्षण प्रदान किया गया और कार्यों को अधीक्षण के लिए उनके द्वारा स्वयं इसको किया गया। मतलब एक प्रकार से शुरुआत कर दी गई सोशल वर्कर के द्वारा। तो 1905 मैसाचुसेट्स रिप्रेजेंट करता है general hospital, is the right answer. Option अगर मैं बात करूं तो पहला भी यहां पे सही है और दूसरा भी सही है क्वेश्चन नंबर 65 का, परंतु व्याख्या नहीं होगी क्योंकि दोनों की बातें अलग-अलग हैं। एक तरफ MEDICAL SOCIAL WORK है, एक तरफ मैसाचुसेट्स जनरल हॉस्पिटल है। और ये जो बी ऑप्शन है ना, मैसाचुसेट्स जनरल हॉस्पिटल की बात कर रहा है ये, अब समझ में नहीं आया?
हाँ गया सर।
चलो बढ़िया है फिर तो, अच्छी बात है। क्वेश्चन नंबर 65, 66 देखो, चिकित्सा समाज कार्य के विकास का प्रथम आधार 1880 यस या नो? अच्छा अभी और आगे है। में इंग्लैंड के अस्पतालों से मुक्त हुए मानसिक रोगियों के उत्तरचर्या पर विचार किया गया था या विचार था, बताओ सही गलत?
सही है।
सही है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, करेक्ट। और इन दिनों ऐसा महसूस भी किया गया था कि अस्पतालों से लौटने के बाद रोगी की उसकी घर पर समुचित देखभाल भी होना आवश्यक माना जाता था। ऐसा थोड़ी कि आप उसे छोड़ दोगे। सही है गलत बोलो?
भी सही है सर
सही है
सही है सर।
व्याख्या भी कर रहा है।
सही है सही है।
हाँ, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा यहाँ पर। व्याख्या भी। ऐसे प्रश्न पढ़ो एक बार में उत्तर आ जाए। मनोचिकित्सकीय समाज कार्य का सर्वप्रथम वर्ष 1931 में परिभाषित किया गया। 1931 में परिभाषित किया गया। एक्चुअली क्या है, मैंने थोड़ा सा आप लोगों को जो है ना, देखिए हम लोगों ने भी सवा घंटा ही हुए हैं, लगभग हमने 67 क्वेश्चन पे आ गए हैं, फिर भी हम लोगों ने देखो तीव्र गति से किया है और प्रश्न टफ नहीं थे। प्रश्न का पैटर्न ऐसी टाइप का होता है, केवल हमें विचार करना पड़ता है बस। जब विचार आते हैं ना तो ऑटोमेटिक इसमें कितने फैक्ट मिले हैं, कितना विचार मिला, बहुत कुछ मिला है इस प्रश्नों से तो, है कि नहीं? देखिए बताइए जरा कि मनोचिकित्सकीय समाज कार्य का सर्वप्रथम वर्ष जो था वो 1931 में परिभाषित किया गया था क्या?
जी सर।
सही है।
हाँ, और कहां पर, कहां पर बताओ?
सही है सर। यूएसए में यूएसए में यूएसए में।
आए? हाँ, वेरी गुड वेरी गुड, शाबाश, यही मैं जानना चाहता था, वेरी गुड। 1937 में कहां पर? 1937 कहां पर?
मुंबई में सर।
भारत, मुंबई, वेरी गुड। और यह बताए कारण में कि यह परिभाषा संयुक्त राज्य अमेरिका के मानदंडों की सलाहकार की परिषद की समिति के द्वारा की गई है क्या?
जी सर।
हाँ, ये भी सही है।
ये ये भी सही है सर।
तो कितनी अच्छी बात है कि आप लोग समझ रहे हैं। देखो अभी प्रश्न रिपीट हुआ, भले प्रश्न का थोड़ा सा शब्द हेर फेर हुआ है, लेकिन आप समझ गए थे अच्छे से। ऐसे अगर आप समझे रहेंगे अच्छा रहेगा। व्याख्या हो रही है?
जी सर।
सही है सर।
हाँ, वेरी गुड, शाबाश। क्वेश्चन नंबर 68 कह रहा है चिकित्सा समाज कार्य व्यवसाय समाज कार्य की एक विशेषीकरण का क्षेत्र है, बिल्कुल राइट है, इसमें कोई दो राय नहीं है।
जी सर।
भी सही है सर।
अगर मैं बात करूं कि यह व्यावसायिक सहायता प्रदान करने का कार्य भी करता है, बिल्कुल सही है, बताओ व्याख्या है या नहीं?
है सर।
ये सर।
बिल्कुल बिल्कुल है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। तमिलनाडु में सर्वप्रथम एक वर्षीय प्रशिक्षण जो है प्राप्त महिला चिकित्सा सामाजिक कार्यकर्ता की नियुक्ति की गई थी तमिलनाडु में।
सही है।
और ये याद रखिएगा, ये ठीक है, ये सत्य है।
सही है सर।
स्वास्थ्य सर्वेक्षण और विकास समिति के प्रशिक्षित जो चिकित्सा सामाजिक कार्यकर्ता थे उनकी आवश्यकता पर बल भी दिया गया था। तो मैं आप सबसे कहूंगा कि ये भी सही है और इसकी व्याख्या भी करेक्ट रहेगी।
जी सर।
आगे अब अच्छा, ये प्रश्न अभी दोबारा रिपीट हो रहे हैं आप लोगों को, आप समझ रहे नहीं समझ? देखो सर्वे स्वास्थ्य सर्वेक्षण विकास समिति, ये सब मैं पढ़ा चुका हूँ, हाँ रिपीट हो रहा है, लेकिन बस प्रश्न इससे क्या हो रहा है कि अब आपको कंठस्थ याद हो रहे हैं सारी चीजें।
सही है बिल्कुल कह रहा है।
आयुर्विज्ञान के क्षेत्र में नवीन आविष्कारों और प्रगति के कारण समाज मूलक तथा निवारण चिकित्सा का उदय हुआ, और ये आयुर्विज्ञान के क्षेत्र, ये प्राचीन समय की बात है, सबसे पहले की बात मैं कर रहा हूँ, है ना। तो क्वेश्चन नंबर सत्तर की अगर मैं बात करूँ ना तो ये सत्य है, इसमें कोई दो राय नहीं है। संपूर्ण देश में चिकित्सा शिक्षा संबंधी महाविद्यालय में समाज मूलक और चिकित्सा विभाग की स्थापना भी की गई। तो मान, ये बात तो भी आपको मानना पड़ेगा कि ये भी सत्य है। परंतु यहाँ पे अगर मैं बात करूँ आप लोगों से व्याख्या को लेकर, तो यहाँ पे देखिए चिकित्सा शिक्षा के संबंध में महाविद्यालय वगैरह की बात हो गई, तो आयुर्विज्ञान का एक क्षेत्र था, एक महाविज्ञान क्षेत्र, ये दोनों अलग अलग स्टेटमेंट बन जाते हैं। जब अलग अलग बन जाएंगे तो व्याख्या नहीं होगा।
नहीं हो।
हाँ, सेवेंटी वन कह रहा है कि रोगी की मनोसामाजिक समस्याओं के विषय में उसके विचारों, सॉरी उनके परिवारों तथा समाज के उत्तरदायी सदस्यों को बता बताना होता है। रोगियों की जो मनोसामाजिक समस्याएं हैं ना, उन समस्याओं के विषय में उनके परिवारों तथा समाज के उत्तरदायी सदस्यों को बताना होता है। ये क्या बात सत्य है? हाँ बिल्कुल बताना होगा।
जी सर।
बताना पड़ेगा यस सर।
जी सर सत्य सर।
हाँ हाँ, नहीं बताओगे तो काम कैसे चलेगा? देखो बच्चा, कोई एक बच्चा है, बैकग्राउंड आवाज आ रही है उसके, कुछ ना कुछ बोले जा रहा है उसमें, है ना। कारण की बात करें, ताकि वे रोगियों के संबंध में अपने नवीन उत्तरदायित्व की पहचान कर सके और रोगियों की उसकी यथास्थिति में स्वीकार भी कर सके। सही है,
सही है।
ये भी सही है सर व्याख्या भी कर
बिल्कुल सही,
उसका
रहा है।
बिल्कुल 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 करेक्ट।
एक्सप्लेनेशन भी है।
तो अभी मैं इन प्रश्नों पर थोड़ा सा स्टॉप मारता हूँ, सेवेंटी वन तक हो चुका है, आगे बढ़ेंगे, कुछ पॉइंट अब टॉपिक पढ़ेंगे थोड़ा सा। अभी कुछ और चीज़ें हमें आप लोगों को देना है, इंपॉर्टेंट चीज़ें, उस चीज़ों को अभी आप बने रहिएगा, है ना। अभी कुछ प्रश्न रह गए हैं, अच्छे प्रश्न हैं सारे के सारे। इन प्रश्नों को तो मैं आपको करवाऊंगा करवाऊंगा इस पे, इस पीडीएफ का। देखिए ये प्रश्न बहुत बढ़िया बढ़िया है। चलो ये प्रश्न कर लेते हैं यहाँ से, हम लोग यहाँ से करते हैं। चलो एक बार एक और प्रश्न करते हैं, इसको कंप्लीट करते हैं, फिर आगे बढ़ेंगे। कुछ प्रश्न है इंपॉर्टेंट आईएमपी जो लग रहे हैं पेपर में पूछे जा सकते हैं। देखिए समाज रोग विज्ञान सोशल पैथोलॉजी का अर्थ क्या बताता है, ये MEDICAL SOCIAL WORK का पेपर आप लोगों को देखने को मिलेगा।
सर सामाजिक बुराई की उत्पत्ति
सर ए ऑप्शन सामाजिक बुराइयों की उत्पत्ति प्राकृतिक कारणों का अध्ययन।
सर नहीं सर।
वेरी गुड वेरी गुड, बहुत बढ़िया, स्टार लगा के चलिएगा इस प्रश्न पर, स्टार लगा के चलिएगा। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। Option number A is the right answer. सेवार्थी केंद्रित चिकित्सा का सुझाव किसने दिया था?
कार्ल Carl Rogers ने।
Carl Rogers Carl Rogers
हाँ तो बेझिझक बोलो, एकदम बेझिझक बोलो। हाँ कार्ल रोजर्स सही है। विरेचन क्या होता है? विरेचन क्या होता है? विरेचन क्या होता है?
भाई
सर इसका ए होगा तनाव।
विरेचन क्या कहेंगे?
ए, अच्छा विरेचन देखो सर, किसी अन्य व्यक्ति को अपनी समस्याओं को बताकर तनाव को कम कर देना भाव विरेचन थोड़ी ना होता है सर, गलत है। हर किसी को अपनी समस्या बताकर तनाव को कम कर देना ये भी विरेचन शब्द नहीं होता।
सर कैथार्सिस बोल
केवल
अपनी समस्याओं किसी को बताने का प्रयत्न नहीं करना ये तो बिल्कुल नहीं होगा। केवल व्यावसायिक व्यक्तियों को ही अपनी समस्याएं बताकर तनाव को कम किया जा सकता है।
ऑप्शन डी सर
MEDICAL SOCIAL WORKER हो आप लोग, इसलिए आपको यही जवाब देना है और यही जवाब आपका सही भी है, option number D. Professional social worker हो, सत्य है, ये केवल लगेगा आप में, इसमें कोई दो राय नहीं है। बुद्धि लब्धि का निर्धारण के लिए किस परि सूत्र का प्रयोग किया है?
D sir.
D I Q is equal M A upon C A into hundred.
हाँ।
और ये सूत्र जानते हो कैसे फाइंड आउट किया जाता है किसी को मस...
Yes sir.
Sir बता दीजिए एक बार।
अच्छा देखो, अगर मैंने आपसे कहा कि एक सेवार्थी है, उस सेवार्थी की जो मानसिक आयु है, उस सेवार्थी की जो मानसिक आयु है वो दस वर्ष है, और उसकी जो वास्तविक आयु है, जो उसकी वास्तविक आयु है वो बीस वर्ष है, तो बताइए यहाँ पर आईक्यू बुद्धि लब्धि क्या होगी, इंटेलिजेंट क्वोशंट।
दस अपॉन बीस इंटू हंड्रेड
हाँ, तो टेन आप यहाँ पे मानसिक जो मेंटल एज लिखा हुआ है, मानसिक आयु पे टेन पर रख दीजिए, और जो वास्तविक आयु है जिसको क्रोनिकल एज कहता है, रियल एज, उसको आप बीस नीचे लिख दीजिए और इंटू में हंड्रेड कर दीजिए और आप इसको काट दीजिए, ट्वेंटी फाइव जा ट्वेंटी फाइव जा हंड्रेड, और आप यहाँ पर टेन इंटू फाइव कर दीजिए और अब आपका आ गया I Q पचास, फिफ्टी।
ten upon twenty two hundred fifty
अब ध्यान देने वाली बात आपको ये है कि आपको मालूम होना चाहिए कि बच्चा अगर नॉर्मल है तो वो नब्बे से लेकर एक सौ दस के बीच में आता है, और सत्तर से अगर नब्बे है तो बॉर्डर लाइन पे आता है। यदि अगर हम माइल्ड की बात करते हैं तो सत्तर से पचास, पचास से सत्तर आता है, पैंतीस से पचास की बात करेंगे तो ये मॉडरेट लेवल पर आता है। तो बच्चा कौन से लेवल का आ गया, यहाँ पे अगर हम बात करें मॉडरेट लेवल पर आएगा। नहीं नहीं मॉडरेट पे नहीं आएगा, माइल्ड पे आएगा। ये forty nine आता है, फोर्टी नाइन होता है, ये फोर्टी नाइन, ये पचास, ये आएगा आपका सिक्सटी नाइन होगा और ये आपका सेवेंटी हो जाएगा फिर, ठीक है, ऐसे होता है।
my
तो यहाँ पे आपका माइल्ड लेवल का ये बच्चा हुआ, माइल्ड लेवल का बच्चा।
सर ये एक बार रिपीट कर दीजिए प्लीज़, ये माइल्ड और मॉडरेट।
ओके, सबसे पहले आपका आता है यहाँ पे अगर हम बात करें तो प्रोफाउंड, जो बीस से कम होता है, प्रोफाउंड बीस से कम। उसके बाद आता है आपका सीवियर, जो बीस से, सॉरी उन्नीस से, उन्नीस से चौंतीस, उन्नीस से चौंतीस। फिर उसके बाद आता है आपका यहाँ पे profound, severe, mild, sorry moderate. Moderate की बात करें तो यह आपका पैंतीस से फोर्टी नाइन। फिर उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पे माइल्ड फिफ्टी से, फिफ्टी से आपका सिक्सटी नाइन। और फिर उसके बाद आता है बॉर्डर लाइन, जहाँ पे सेवेंटी से आपका एटी नाइन। फिर आपका आता है जनरल नॉर्मल नाइन्टी से वन हंड्रेड नाइन। ये टर्मन के द्वारा बताए गए हैं कुछ। इसके बाद प्रभावी वाले आ जाते हैं, एक सौ दस से आ जाते हैं, सृजनशील वाले व्यक्ति आ जाते हैं, कुशाग्र व्यक्ति वाले आते हैं एक सौ चालीस से, ये ऊपर आ जाते हैं। ये टर्मन के द्वारा दिया गया था आईक्यू का वर्गीकरण, इसलिए आपका यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। सवाल ऐसे भी देखने को कभी-कभी मिल जाते हैं, रियल है, मतलब ये चीज़ें कि आप लोगों को हो सकता है कि चीज़ें मिल जाएं इसमें से देखने के लिए, इसलिए ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, क्योंकि MEDICAL SOCIAL WORKER ऐसा करता है, ऐसा उसे करता है, इसलिए ध्यान रखिएगा। ये भी प्रश्न पर स्टार लगाइएगा, काफी अच्छा सवाल है आप सबके सामने। क्वेश्चन नंबर पांच, क्वेश्चन नंबर पांच की अगर मैं बात करूं तो इंपॉर्टेंट सवाल है। जरा मुझे बताइए आप लोग, हाइड्रोफोबिया किसे कहते हैं? हाइड्रोफोबिया,
जल से भय, जल से भय,
सर जल से
जल, हाइड्रोफोबिया, ओके। निक्टोफोबिया की अगर हम लोग बात करें तो
अंधेरे से।
अंधकार अंधकार।
अंधेरे से, वेरी गुड। एक्रोफोबिया की बात करें तो
ऊंचाई
सर ऊंचाई से भय,
ऊंचाई से।
ओके, शाबाश। पायरोफोबिया की बात करें तो
आग से।
आग से।
आग से।
क्या बात है, तेज हो गए फिर तो आप लोग, बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया। चलो आगे बढ़िए, नेक्स्ट देखिए। देखिए मैं आप लोगों को शायद इसके बारे में पढ़ा भी चुका हूँ, मल्टीपल जितनी डिसेबल डिसेबिलिटी के क्षेत्र में जितनी एजेंसियां हैं उनके बारे में बता चुका हूँ आप लोगों से।
Hyderabad.
National Institute of Empowerment of Person with Multiple Disability किस स्थान पर स्थित है? तो सही जवाब आपका चेन्नई।
चेन्नई।
हाँ, सही जवाब आपका Chennai is the right answer. Multiple कहाँ पर है? चेन्नई में है। मल्टीपल कहाँ पर है?
चेन्नई में सर।
चेन्नई में, याद रखिएगा आप सभी लोग।
चेन्नई चेन्नई।
हैदराबाद में अगर हम बात करते हैं सिकंदरा हैदराबाद की, तो एन आई एम एच है।
तो एम आर का
नहीं।
हाँ, एन आई एम एच है, वेरी गुड, शाबाश। आगे अगर हम बात करेंगे अली जंग मुंबई में है। आगे अगर हम बात करते हैं मानसिक दल उपागम निम्नलिखित में से किसमें प्रभावशाली चिकित्सकीय प्रक्रिया के लिए अनिवार्य है? देखिए मानसिक दल उपागम है, अप्रोच है, बताओ किसमें प्रभावशाली चिकित्सकीय प्रक्रिया के लिए अनिवार्य है? क्वेश्चन नंबर सात का सही जवाब अगर हम बात करेंगे तो चाइल्ड गाइडेंस सेंट्रल है आपका, हाँ, सी
Yes sir.
Child centres
सी। आगे बात करेंगे, नेक्स्ट सवाल लेंगे हम लोग, एक मिनट, हम्म, चलिए आगे बात करें कुछ बीमारी के नाम। क्वेश्चन नंबर एट में आप मुझे जरा बताइए उस बीमारी का नाम। अगर मैं बात करूं मनोडिप्रेसिव साइकोसिस किसके अंतर्गत आएगा, अगर मैं आपसे बात कर रहा हूं तो बताइए क्वेश्चन नंबर आठ का किसमें आएगा? तो आपको बायोपोलर मूड डिसऑर्डर में आता है, ये बायोपोलर मूड डिसऑर्डर में आता है, इस चीज को आप लोग ध्यान रखिए। एनोरेक्सिया नरोसा के बारे में मैंने शायद आप लोगों को पढ़ा रखा है, एनोरेक्सिया नरोसा के बारे में, तो
Yes sir. Yes sir.
Yes sir.
इसका सही जवाब आ जाएगा फेटेंसी ऑफ ओरल इम जो है इम्प्रेंस इम हाँ इम इम्प्रेक्स
Pension.
rural
Impact
हाँ इम्प्रेग्नेंसन, हाँ आपका ये सही हो जाएगा।
pregnancy
सिजोफ्रेनिया की बात करें, सिजोफ्रेनिया एक मनोविदलता है, अरे वाह वेरी गुड।
बेतुका व्यवहार।
और अगर हम बात करें अफेस जो है अफेसिया, हाँ वाक त्रुटि
बात छुट्टी।
aphasia
होती है, वेरी गुड। तो याद रखने वाली बात है, बहुत ही इजी सवाल था। चिकित्सकीय और लोक स्वास्थ्य समाज कार्यकर्ता क्या नहीं प्रदान करते? चिकित्सकीय और लोक स्वास्थ्य सामाजिक कार्यकर्ता क्या नहीं प्रदान करते? तो बताइए जरा, व्यक्ति और परिवार को मनोवैज्ञानिक संबल, क्या ये होगा?
प्रदान करते हैं, करते हैं।
हाँ, हमें कहना है कि नहीं, तो ये तो करते हैं, फिर देखभाल करने की बात क्या करते हैं, चिकित्सकीय सहायता और निदानात्मक सेवाएं। देखिए यहां अगर मैं आप लोगों से बात करूं तो चिकित्सकीय और लोक स्वास्थ्य समाज कार्यकर्ता क्या नहीं करेगा। देखो, एक तो देखभाल करने की सहायता भी है, मनोवैज्ञानिक संबल भी है, डिस्चार्ज किए गए मरीजों को पुनः स्थापन में सहायता करना होता है, चिकित्सकीय सहायता और निदानात्मक सेवाएं जो होती है ये नहीं होती है। याद रखिएगा, लोक स्वास्थ्य समाज कार्यकर्ता क्या नहीं करेगा, ये नहीं करता। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट रहेगा आपका, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट रहेगा। अस्पताल सामाजिक कार्यकर्ता का निम्नलिखित में से कौन सा कार्य नहीं है? देखिए किसका, अस्पताल वाले में आप SGPGI जा रहे हैं, अपने आप को सोचिए और क्या नहीं करोगे, बोला बताओ।
Option A.
अच्छा, जरूरतमंद व्यक्तियों को आर्थिक सहायता के लिए धन इकट्ठा करना,
सर ये करेगा।
धन इकट्ठा करेगा। अच्छा भाई चल
नहीं सर।
अरे सर उसको वो योजनाएं बताएगा ना।
चलो देखते हैं, अभी ऑप्शन में देख लेते हैं। देखो इसको रख लो, मैं कह रहा हूं कि इसको आप अपने एक साइड में विचार में रख लो। शल्य चिकित्सा के लिए तैयार नहीं हो रहे मरीज और मरीज और उनके परिजनों को सलाह देना, ये भी करेगा, हो सकता भी।
ये भी करेगा।
चलो पूछा कौन सा नहीं करेगा, ये तो, ये तो होगा।
सर सी ऑप्शन होगा।
सर ये तो ये तो काउंसलिंग करेंगे तो करेगा ही।
नए मरीजों का पंजी, एक मिनट सुनो तो, नए मरीजों का पंजीकरण करना और उन्हें ओपीडी कार्ड जारी करना, ये बताओ।
ये भी होगा।
करेगा सर, करेगा सर।
करेगा।
अच्छा, और चिकित्स,
सर ये SOCIAL WORK का काम थोड़ी ना है ओपीडी
नहीं होता है।
एक मिनट
होता है।
रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, अभी हम स्पष्ट करेंगे।
सही सही रहेगा।
एक मिनट भाई साहब, चिकित्सा और मरीज के बीच संवाद का सुलभ करना, देखो यहां पर यह भी होगा। अब मुझे एक चीज यहां पर बताओ, ध्यान से सुनिएगा आप, आप सभी लोग मेरी बात को, अब अपने आप को आराम से सोचिए। पहली बात तो यह है कि बी ऑप्शन आपकी अगर मैं बात करूं तो यह अस्पताल सामाजिक कार्यकर्ता के लिए कार्य है, बी तो है, क्योंकि अगर वो चिकित्सा के लिए तैयार नहीं होगा तो मरीज और उसके परिजनों को क्या करे, सलाह देता है कि भाई करवा लो, ठीक ठाक हो जाओगे, बढ़िया चलेगा काम। तो ये आपका बी कहेगा। फिर चिकित्सा और मरीज के नए मरीजों के बीच में संवाद को सुलभ बनाना, ये भी करेगा आपका। तो दो में तो आप लोग तो एकदम पूरा ठीक ठाक हो, है ना, बी और सी तो होगा, यस या नो बोलो तो सही।
Yes sir.
हाँ, अब बात आती है जरूरतमंद मरीज को, जो जरूरतमंद मरीज है उन मरीजों को आर्थिक सहायता के लिए धन इकट्ठा करना, मतलब ये नहीं है कि उसको धन इकट्ठा करके देना, ये थोड़ी उसका काम है कि उसको धन इकट्ठा करने का पॉइंट ऑफ व्यू अगर मैं आपसे बात करूं तो उसका मतलब है कि जैसे सेवाएं और नीति योजनाएं जो होता है वो MEDICAL SOCIAL WORKER को पता होता है, वो करता है वो। अब ये जो नए मरीज हैं या मतलब पुराने मरीज लिख देता, उन मरीजों का पंजीकरण करना और उन्हें ओपीडी कार्ड देना, तो ये नहीं काम होता है यदि आप कर रहे हैं अपने अस्पताल में।
गलत कर रहे हैं।
हाँ, यदि आप कर रहे हैं तो वो चीज थोड़ी ना है कि आप कर रहे हैं तो इसका मतलब ये आपको भूमिका हो जाएगी। वो चीजें पढ़ो। जब मेडिकल सोशल वर्कर पता क्या करेगा, केवल सलाह देता है, मार्गदर्शन देता है।
सर ये कराते हैं पीजीआई वाले।
कराएंगे वो आप करवाते हैं भाई,
उसी में बैठा रहे हैं।
मल्टीटास्किंग तैयार करते हैं।
हाँ, वही ना वो कर, लेकिन आपके रोल नहीं है मैडम वो।
नहीं भाई,
तो सर बोल नहीं सकते हैं ना।
अब बोल, अब ये आपकी बात है कि आपका अगर भाई आपके अधिकारों का अगर हनन होता है,
एग्जाम में थोड़ी ना टिक करके चले आएंगे उस चीज को, वो तो
हाँ
संविदा में
सर एक और क्वेश्चन
अनऑफिशियल
सर रहने के बाद सब कुछ काम कराते पर ये लाइबिलिटी दायित्व में नहीं है सर।
होना चाहिए। ये ये सही है।
बिल्कुल नहीं है सर।
अनऑफिशियल काम नहीं।
हाँ, ये अनऑफिशियल काम है।
सर एक और क्वेश्चन होना चाहिए फिर ऐसा अगर होता है तो कि मेडिकल सोशल वर्कर का उत्पीड़न कहाँ कहाँ होता है?
गुड, मैं <laughs> बिल्कुल सही कह रहे हैं। तो मेरा कहने का मतलब ये, हाँ, ये मेरा कहने का मतलब ये कि मेडिकल सोशल वर्कर कभी भी आ, उसके साथ थोड़ी ना जाएगा कि बस का पास बनवाओ, चलो भैया तुम्हारे पीछे पीछे चलता, चलो तुम्हारा ओपीडी कार्ड दे देता हूँ, चलो तुम्हें रूम तक पहुंचा के आता हूँ।
सर हॉस्पिटल में बहुत दिक्कत है, मेडिको नॉन मेडिको में।
सर हॉस्पिटल में होता है ये।
सर मेडिको नॉन मेडिको में बहुत दिक्कत है हॉस्पिटल में।
क्या होता है? चलो कोई बात नहीं, बदलाव लाओ, सुधार लाओ। कैसे अब ये ओपीडी कार्ड लेके पीछे पीछे घूमोगे हैं उनके?
सर सर मैं केजीएमयू में हूँ सर,
सर सब करना पड़ता है।
हाँ,
सर मैं केजीएमयू में हूँ, ऐसा कुछ नहीं होता है।
अरे केजीएमयू में तो कुछ नहीं।
जवाब ऑप्शन नंबर सी। तो आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर इलेवन पर। एड्स के लिए कोई टीका नहीं है, एड्स के लिए कोई टीका नहीं है।
सही है सर।
ओके,
गलत है सर, टीका तो है।
टीका है, अच्छा अच्छा,
टीका नहीं है।
नहीं है, नहीं।
एड्स का टीका नहीं है
अगर आप, अच्छा क्वेश्चन नंबर आप में कह रहे हैं कि एड्स के लिए कोई टीका नहीं, मैं कह रहा हूं कि एड्स के लिए कोई टीका नहीं है, टीका नहीं है। इस प्रश्न में मुझे भी थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहा है,
सर सही है ये।
सही है ना?
सर। आज एचआईवी एड्स के ऊपर अमेरिका ने बहुत दिन पहले कहा था कि मैं वैक्सीन लाऊंगा, आज तक नहीं लाया। ये वही सेम एग्जैक्टली वही क्वेश्चन है।
हम्म, बिल्कुल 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 राइट is the right, ये राइट है, ये राइट है, ये राइट है।
टीका मतलब वही तो हुआ है, इम्यूनाइजेशन वाला।
एड्स एक वायरस है, विषाणु, अक्सर अपने जैविक संकेतों को बदल देता है। बात तो ठीक लग रही है।
बिल्कुल सही है सर।
ये सही है।
हाँ, सही है सर, सही है।
तो क्या एड्स के लिए कोई टीका नहीं?
सही है सर ये।
तो क्या दोनों में दोनों गलत है? दोनों सही है?
दोनों सही।
बिल्कुल।
सही होंगे सर, टीका भी नहीं है और ये अपना वो बदल भी लेता है सर।
दोनों
देखो मैं बता दूं आपको सर, सुनो, अब सुन लो। एड्स के लिए कोई टीका नहीं है, ये हंड्रेड परसेंट सत्य है और ये कथन सही है पहला वाला। कारण कहता है कि एड्स वायरस यानी विषाणु अक्सर अपने जैविक संकेतों को बदल देता है, बिल्कुल सही बात है, बदल देता है ये, ये भी सही है।
सही है सर ये भी।
अब बात आती है व्याख्या के लिए, क्या आप कहना चाहेंगे व्याख्या है या नहीं?
सही सर।
व्याख्या नहीं है सर, व्याख्या नहीं है, नहीं है।
व्याख्या नहीं है, गुड, क्योंकि एक तरफ टीका नहीं है,
नहीं है सर।
अगर ऊपर ये होता कि वो एक लाइलाज बीमारी है तो हो सकता था ये
एक तरफ, हाँ हाँ बिल्कुल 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 बिल्कुल। तो यहाँ पे आपका ये ऑप्शन कौन सा चला जाएगा?
ए कि बी?
दोनों सही है।
दोनों तो सही तो है, व्याख्या नहीं हो रही ना इसमें।
ए चला जाएगा सर ए।
ए चला जाएगा, हाँ ऑप्शन नंबर ए। भारत में एड्स के मामलों में सर्वाधिक समानुवर्ती संक्रमण छूत है, कैंसर, अल्सर और tumour और TB.
TB sir, TB, TB sir.
TB, very good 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 good, यही है।
TB, TB sir.
कोई अगर बात करें निम्नलिखित युग्मों का मिलान करिए और नीचे दिए गए जो कूट है ना उसका सही उत्तर का चयन कर दो आप लोग। मनोविश्लेषी सिद्धांत किसने दिया है? बहुत अच्छा सवाल,
फ्रायड ने Freud ने सर।
Sigmund Sigmund Freud.
ने।
लगा दे सिगमंड फ्रायड को, लगा लगा दिया।
यस सर।
अहम मनोविज्ञान, उनकी लड़की का नाम क्या है?
एना, एना फ्रायड।
ओके
एना है।
है ना
शाबाश, याद रखिएगा बेटी का भी नाम उनके। मनोसामाजिक चिकित्सा किसने दिया है?
हैमिल्टन ने।
हैमिल्टन।
नहीं।
हैमिल्टन। मनोचिकित्सा। अब देखो एक चीज आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल रही होगी, समस्या समाधान का सिद्धांत है ना। समस्या समाधान का सिद्धांत की अगर मैं बात करूं आप लोगों से तो इसका नाम आप हैमिल्टन लगाओ,
हैमिल्टन।
हाँ यहाँ पर, और ऑब्लिक करके लगा लीजिए किसका नाम,
पर्लमैन का।
पर्लमैन का, हाँ।
लमन।
और जो ये मनोसामाजिक चिकित्सा है ना, ये बेगन का नाम लगाइए, और मनोसामाजिक विकास का सिद्धांत अगर आए इरेक्शन का नाम लगाइए, हाँ ठीक है, याद रखिएगा।
अच्छा।
मनोसामाजिक चिकित्सा में बीगन और समस्या समाधान का सिद्धांत हैमिल्टन और पर्लमैन। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, आगे बढ़ेंगे आगे। एक लास्ट सवाल, आधुनिक न्यायालयिक विज्ञान द्वारा उपयोग की जाने वाली सर्वाधिक उन्नत परीक्षण विधि है, और ये सवाल कौन सा होगा?
DNA test.
DNA,
DNA होगा सर।
डीएनए होगा, फिंगरप्रिंट नहीं कह सकते आप।
फिंगरप्रिंट ये भी हो सकता है सर।
प्रिंट होगा सर।
देखो यहाँ पे आपने सही चुनाव किया। आधुनिक, आधुनिक मतलब आज समय में न्यायालयिक विज्ञान के द्वारा उपयोग में की जाने वाली जो सर्वाधिक उन्नत परीक्षण विधि मानी जाती है ना, फिंगरप्रिंट माना जाता है, डीएनए बहुत कम।
हाँ सर वो हो रहा है।
डी डी ठीक है, तो ये था प्रश्न। अब मैं दे रहा हूं, रुक जाओ। अभी MEDICAL SOCIAL WORK में कुछ इंपॉर्टेंट बातें बताने चल रहा हूं, इसको ध्यान रखिएगा कि अगर पूछ ले संज्ञानात्मक SAMAJ KARY किसने दिया है, कॉग्निटिव SOCIAL WORK किसने दिया है, तो नाम लिखिएगा रॉबर्ट सनले। संज्ञानात्मक SAMAJ KARY किसने दिया है अगर पूछ ले तो रा, हाँ मैं कॉपी स्क्रीन पर भी लिख रहा हूं, रॉबर्ट सनले।
सर धीरे धीरे बोलिएगा।
आप ध्यान रखिएगा, मैं नोट्स मंगवाऊंगा भी आप लोगों में से सभी लोग रखिए, कोई ऐसा बच्चा नहीं, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, मैंने इसको अलग से छांट के रखा है लिख के, आप सबके लिए ही रखा है ये सब। आगे अगर हम बात करें दूसरी पॉइंट पर, पीडीएफ भी है, मैं उसको पेज को आप लोगों को फोटो क्लिक करके भेज भी दूंगा, तो कि आप लोग लिख लो। वैसे मैं जानना चाहता हूँ कि पढ़ रहे हो कि नहीं, अच्छे से पढ़ रहे हो। दूसरी अगर हम बात करें तो एक आपका है अस्तित्व परक SAMAJ KARY, very very most important, इस पे आईएमपी करके लिख लीजिएगा।
क्या कहेंगे?
इंग्लिश में सर इसको बोलते हैं एग्जिस्टेंशनल है ना, अस्तित्व, हाँ, social work Soren Kierkegaard, Soren Kierkegaard, guard, ये नाम आप लिख लीजिएगा।
एग्जिस्टेंशियल
और ऑब्लिक करिए रोलो में, रोलो में, और ये आईएमपी करिएगा। उसके बाद आता है मूलभूत समाज कार्य, मूलभूत समाज कार्य, इसको लिख लीजिए इंग्लिश में radical social work, radical social work, इसको बोलेंगे रॉबर्ट बेली, रॉबर्ट बेली। इसके बाद लिखिए, ये पूछा गया है, ये ऊपर से जो जितने अभी तक जितना ना ये एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, ठीक है, ये सारे एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। लिखिए MEDICAL SOCIAL WORK किसने दिया? चिकित्सा समाज कार्य, चिकित्सा समाज कार्य, गोल्ड स्टीन, गोल्ड स्टीन, ये ई है, ये ई है, ये आई है, गोल्ड स्टीन। उसके बाद फैमिली थेरेपी, फैमिली थेरेपी, और जो बता रहा हूं ये पेपर में पूछे जा चुके हैं, ये सारी चीजें याद रखिएगा। मैंने लिखा था बर्जाइना सतीर का नाम, याद है किसी को? बर्जिना सतीर,
जी सर।
हाँ ये नाम लिखिएगा। फिर जस्टिस ट्राफ्ट वगैरह बाद के हैं, ये अहम भूमिका निभाती हैं, ठीक है। सतीर, सतीर इंग्लिश में M S A T I R, Satir. आगे बढ़िए, हो गया ये, आगे बढ़िए। उसके बाद आप लिखिए कॉग्निटिव हो गया ना, कॉग्निटिव, कॉग्निटिव SOCIAL WORK हो गया ना, कॉग्निटिव थेरेपी लिखिए।
संज्ञानात्मक हो गया सर।
हाँ, कॉग्निटिव एक थेरेपी आती, एक थेरेपी भी है, कॉग्निटिव एक थेरेपी भी है, क्या है? थेरेपी। और ये नाम लिखिए कॉग्निटिव थेरेपी में Oren Beck, Oren, Oron T Beck, Oron T Beck, oblique कर लीजिए अल्बर्ट बेंडूरा, अल्बर्ट बेंडूरा का भी नाम ऑब्लिक करके। उसके बाद लिखिए आप लोग एक, अ, लिखिए free will, free will, free will, Friedrich Nietzsche, Friedrich Nietzsche. लिखिए welfare organisation, welfare organisation, Arthur Dunham, Arthur Dunham. Next लिखिए चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन, सुना है कि नहीं चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन के बारे में?
बोलो। अच्छा, म्यूट होके लिख रहे हो, कोई बात नहीं, ठीक है। चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन में लिखिए Octavia Hill, Octavia Hill, oblique कर लीजिए Samuel Burnell, Samuel Burnell, Samuel Burnell. Social development लिखिए, सोशल डेवलपमेंट, यहां पे लिख लीजिए M S Gore, M S Gore, M S Gore, M S Gore. आगे लिखिए और आगे चलिए। सो, social movement, social movement इसको छोड़ दीजिए, वैसे मैं बताता हूँ राव नाम है इनका, एन एस ए राव, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, नहीं आएगा, छोड़ दो इसको। Community work, community work, Cromer का नाम लिखिए, क्रोमर, क्रोमर। बाकी मैंने बताया था रोथमैन वगैरह का, पापेल रोथमैन नाम आते ही है, लेकिन क्रोमर नहीं रहेगा अगर रोथमैन रहेंगे तो, और रोथमैन नहीं है तो क्रोमर जरूर रहेगा, क्रोमर जरूर रहेगा, ठीक है। Very very most important social legislation, सामाजिक विधान जिसको बोलते हैं, सामाजिक विधान, ठीक है, social legislation, K D Gargrave, K D, K D Gargrave, ठीक है। और उसके बाद लिखिए ब्यूरोक्रेसी का नाम सुना, bureaucracy, Max Weber, Max Weber. POSDCORB का नाम सुना, POSDCORB, Luther Gulick, Luther Gulick. Case work, Mary Richmond. Group work, Grace Coyle, Aubrey, Aubrey Grace Matthew, Grace Matthew, Aubrey ट्रे एच बी सॉरी हाँ H B Trecker, H B Trecker. Grace Mathew का ना इसमें डालो मैरी रिचमंड में, ग्रेस मैथ्यू का मैरी रिचमंड में कर लो, मैरी रिचमंड के साथ कर लो। ग्रेस मैथ्यू अगर नहीं है तो मैरी रिचमंड होगा, मैरी रिचमंड नहीं होगा तो ग्रेस मैथ्यू होगा, दो में से एक नाम मिलेंगे। यहाँ पे ग्रेस कोयले के साथ एच बी ट्रेकर का कर लो, ट्रेकर का, एच बी ट्रेकर का। आगे बढ़िए, लिखिए आगे, आगे आप लिखिए inside learning theory, inside learning theory Kohler, Kohler. उसके बाद लिखिए टास्क सेंट्रल्ड मॉडल, टास्क, अच्छा आप समझ रहे हो ना, कार्य केंद्रित चिकित्सा, अंतर्दृष्टि अधिगम का सिद्धांत, समझ रहे हैं कि नहीं, कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे? एक बार कंफर्म कर दीजिए, मैं इंग्लिश में चलने लगा, आप बोल दीजिए एक बार, चल जाएगा ना फिर, ठीक है।
कर लेंगे सर।
अगर नहीं, अच्छा दोनों बता दीजिए, चलो हाँ बोल दीजिएगा थोड़ा सा Hindi English.
हिंदी इंग्लिश बताते चले सर, दोनों।
Inside learning theory को बोलते हैं अंतर्दृष्टि का सिद्धांत, कोहलर के दिया है। टास्क सेंट्रल को बोलते हैं कार्य केंद्रित मॉडल, कार्य केंद्रित model, William Reed, William Reed, ठीक है, याद रखिएगा, विलियम रीड, विलियम रीड। और एक है आपका ये टास्क है, हाँ, एक है आपका क्लाइंट सेंट्रल, जिसको व्यक्ति केंद्रित चिकित्सा कहते हैं, व्यक्ति केंद्रित, केंद्रित चिकित्सा कहते हैं। और यहां पे नाम लगाएंगे कार्ल रोजर्स। अच्छा, विलियम रीड का नाम नहीं आएगा तो इनकी पत्नी थी, नाम जानते हैं इनकी पत्नी का क्या नाम था? लॉरा। आगे बढ़िए, very very most important, IMP करके लिखिएगा तीन नाम। एक लिखिए आप लोग लोकल्टी, लोकल्टी डेवलपमेंट मॉडल, और लिखिए नीचे सोशल प्लान सोशल एक्शन, मतलब आपका पूछ बताया रहा स्थानीय विकास मॉडल पहला है, दूसरा आपका है सामाजिक नियोजन, तीसरा है सामाजिक कार्यवाही या क्रिया। इन तीनों मॉडल हैं और ये तीनों मॉडल किसने दिया है? जैक रोथमैन ने दिया है, जैक रोथमैन ने दिया।
सर एक बार इंग्लिश में रिपीट कर दीजिए सेकंड वाला, थर्ड वाला।
लोकल्टी डेवलपमेंट मॉडल, Social planning, social action, social action, Jack Rothman का नाम आता है, जैक रोथमैन।
सो वाला एक बार और बता दीजिए, एलडी वाला।
एलडी का मतलब लोकलिटी होता है, स्थानीय विकास मॉडल, स्थानीय विकास मॉडल। आगे आगे लिखिए, two factor theory, two factor theory, Herzberg, Herzberg, Herzberg. और आगे फिर ये देखिए यहाँ पे ग्रोथ नीड, क्या ग्रोथ नीड, एक दूसरा लिखिएगा नीचे उसी का रिलेटेड, रिलेटेडनेस नीड, ये नीड पर आधारित है तीन बातें, बताता हूं किसका नाम, रिलेटेडनेस
नीड relatedness,
नीड, हाँ, और एग्जिस्टेंस नीड जिसको अस्तित्व परक बोलते थे आप, एग्जिस्टेंस नीड, ये तीन नीड है। इन तीनों नीड की अगर कोई बात करता है तो वो एक ही विद्वान है जिसका नाम है एल्डर फेरेस, एल्डरस फेरेस। इसी को इन शॉर्ट में कभी पूछ लेता है ई आर जी थ्योरी किसने दिया है, E R G, E R G theory किसने दिया है, तो क्या नाम लगाएंगे, एल्डर, एल्डर फेर, एल्डर फेयर्स थ्योरी है ये, और एल्डर फेयर्स के द्वारा दिया गया है, एल्डर फेयर्स। मैं लिख देता हूं यहाँ पे नाम भी उसका, A L D E R F E R S, Alderferers, इसको लिख लीजिए, इसका नाम है यहाँ पे। आगे बढ़े, बोलो,
yes sir.
चलो आगे बात करते हैं, और भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सारे पेपर में पूछे गए हैं। आगे हम बात करते हैं तो एक प्रत्याशा का सिद्धांत है, प्रत्याशा का सिद्धांत,
इंग्लिश में
एक्सपेक्टेंसी थ्योरी कहते हैं, और ये ब्रूम की है, ब्रूम की है। पार्टिसिपेशन मतलब भागीदारी, पार्टिसिपेशन थ्योरी, एक्स और वाई, डगलस का नाम आता है, डगलस मैक जो है मैकग्रेगर, मैकग्रेगर का नाम, डगलस मैकग्रेगर। अगर आपसे पूछे ना थ्योरी एक्स किसने दिया है तो भी इसी का नाम आएगा, थ्योरी वाई किसने दिया इसी का नाम आएगा, ठीक है, पार्टिसिपेशन थ्योरी किसने दिया इसी का नाम आएगा। तीन बातें मैंने बता दिया यहाँ पे, पार्टिसिपेशन, एक्स और वाई थ्योरी भी। एक है Z theory, theory Z, Urwick, उर्विक, यू आएगा, Urwick, W U R W I C K, Urwick है ना, उर्विक। ठीक है, बताओ। हम्म, बोलो ना।
हाँ सर हो गया।
चलो आगे लिखो, अभी लिखो, अभी लिखो, और लिखो, और लिखो। Trial and error theory, trial and error theory, Thorndike, प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत, Thorndike।
Trial and
Trial and error, प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत, त्रुटि का सिद्धांत। फ्री एसोसिएशन कौन बताएगा? कोई बच्चा है फ्री एसोसिएशन? बस Sigmund Freud, very good.
Sigmund Freud.
Unconscious psychodynamic, psychodynamic,
sir Hindi में भी बताएं सर, सर हिंदी में भी बताएं सर।
अच्छा अच्छा, मुक्त संग, मुक्त साहचर्य कर लीजिए या मुक्त संघ कह लीजिए, सहचर्य, साहचर्य। और अगर आपसे पूछे, आ, आ, क्या बता रहा था मैं, साइकोसेक्सुअल डेवलपमेंट मतलब मनोलैंगिक विकास का सिद्धांत, सिगमंड फ्रायड। मनोगतिकीय सिद्धांत, देखो मनोगतिकीय जो सिद्धांत है ना, मनोगतिकी, वो सिगमंड फ्रायड का है। और एक है डायनेमिक गतिकीय विकास का सिद्धांत, गतिकीय सिद्धांत, वह कर्ट लेविन का, वह है कर्ट लेविन का, वो है कर्ट लेविन का।
सर एक बार दोबारा बता दीजिए।
हाँ लिखिए, मनोगतिकीय सिद्धांत सिगमंड फ्रायड है ना, मनोगतिकीय सिद्धांत। और डायनेमिक एक, एक डायनेमिक सो, सो, सोशल डायनेमिक है, सामाजिक गतिकीय है। और सामाजिक गतिकीय में नाम लिख लीजिए कर्ट लेविन। क्षेत्रवाद भी लिख लीजिएगा उसमें, क्षेत्रवाद का सिद्धांत, क्षेत्रवाद का सिद्धांत और ऑब्लिक करके मनो गतिकीय सिद्धांत, गतिकीय सिद्धांत, डायनेमिक बोलते हैं इसको। चलो अच्छा ये हो गया। अ, लिखो ego, ego psychology, ego, ego, ego psychology का मतलब होता है सर अहम मनोविज्ञान, अहम मनोविज्ञान, अन्ना फ्रायड, अन्ना फ्रायड, और अन्ना फ्रायड एक और बोला था एनालिटिकल प्ले थेरेपी। क्या बोला था? एनालिटिकल का मतलब होता है विश्लेषण खेल का चिकित्सा, विश्लेषित खेल चिकित्सा, या आप इसे एनालिटिक प्ले थेरेपी कहेंगे। Anna Freud, Anna Freud, Anna Freud. Eclectic approach, very very most important, star लगा के लिखिएगा। Eclectic, eclectic approach, Florence Hollis.
Sir Hindi में?
Hindi में इलेक्ट्रिक ही लिख लो, इलेक्ट्रिक ही लिख लो। इलेक्ट्रिक का क्या बनाए, विद्युत बना देंगे इसका, ऐसे है ना, हिंदी में लिख लो उसी को इलेक्ट्रिक अप्रोच। इंग्लिश देख लेना एक आध बार, इंग्लिश भी देख लिया करो आप लोग। इलेक्ट्रिक अप्रोच को क्या कहेंगे हिंदी में, वही कर लो।
क्या नाम है सर इलेक्ट्रिक अप्रोच क्या?
हाँ, electric approach, Florence Hollis,
या
police.
Florence Hollis, Florence Hollis. प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष की अवधारणा SAMAJ KARY में, Florence Hollis. Psychosocial therapy, psychosocial therapy, psychosocial therapy अभी नाम लिखे हो आप लोग, बताओ क्या नाम, क्या नाम सवाल में क्या नाम था? साइकोसोशल थेरेपी
बैगन।
Sigmund Freud.
नहीं, बैगन का नाम लगाया था आप लोगों ने, बैगन का, बैगन का नाम है, भूल गए आप लोग, बड़ा जल्दी भूल जाते हो। चलो आगे बढ़े, आगे ये हो गया। अच्छा और क्या था? प्रॉब्लम सॉल्विंग मॉडल कौन है? पार्लियामेंट, समस्या समाधान को उपागम, हाँ बोलो। अच्छा looking glass, very very most important, looking glass, आ जाओ इधर थोड़ा सा और बताते हैं। लिखो लुकिंग ग्लास सेल्फ, मतलब आत्मदर्पण का सिद्धांत, और ऑब्लिक कर लीजिए सोशल प्रोसेस। दो बातें बता रहा हूं इसके बारे में। Social process, C H Cooley, C H Cooley, दो बातें बता दिया इसका, आत्मदर्पण का सिद्धांत और सामाजिक प्रक्रिया, सी एच कूले ने दिया है। कॉन्सेप्ट आप अगर पूछे कॉन्सेप्ट ऑफ प्राइमरी और सेकेंडरी ग्रुप, मतलब प्राथमिक समूह और द्वितीयक समूह के बारे में पूछे तो C H Cooley, C H Cooley. F Tönnies का नाम सुना है? गेसलसॉफ्ट गेमिनसॉफ्ट, गेसलसॉफ्ट गेमिनसॉफ्ट की अवधारणा एफ टोनीज ने दिया है। एफ टोनीज, समुदाय और संघ भी कहा जाता है उसे।
फिर से बोल दीजिए।
गेसलसॉफ्ट,
इंग्लिश वाला।
गेमिनसॉफ्ट, ऐसी हिंदी में लिखा मिलेगा, गेसलसॉफ्ट और गेमिनसॉफ्ट। एफ टोनीज, एफ टोनीज, एफ टोनीज। Functional approach, will therapy, active listening किसने बोला? एक्टिव लिसनिंग जानते हो? कार्ल रोजर्स ने बोला है एक्टिव लिसनिंग, सक्रिय सुनना बोलते हैं उसको।
फंक्शनल और will therapy किसने दिया है सर ये?
हाँ, auto rank, Auto rank, auto rank
Auto Rank.
Pennsylvania university से इन्फ्लुएंस
जी।
ऑटो रैंक का नाम है सर, फंक्शनल अप्रोच जो है वो पेंसिल्वेनिया यूनिवर्सिटी का था, ऐसा ऑप्शन में लिखा था।
Sir will
सॉरी, फिर से समझाए, नहीं समझ पा रहा हूं मैं।
ये फंक्शनल अप्रोच जो है ऑटो रैंक का, वो पेंसिल्वेनिया जो यूनिवर्सिटी है वहाँ से उसका उद्भव हुआ था।
हाँ, अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक ठीक, good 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 good. Transactional analysis, समव्यवहार विश्लेषण, समव्यवहार विश्लेषण, एरिक बर्न, एरिक बर्न। ये याद रखिएगा, इसमें एक तीन नाम PC, PCA, PCA, parent child adult, तीन नाम, Eric Berne, Eric Berne, Eric Berne. Gestalt therapy, समग्रता के बारे में, गेस्टाल्ट, गेस्टाल्ट, गेस्टाल्ट थेरेपी,
में क्या बोलते हैं सर इसको?
समग्रता का सिद्धांत बोलते हैं, समग्रता का सिद्धांत। लिखो गो, यहां पे लिखो, अ, F Pulse, F Pulse, F Pulse और गुडमैन, गुडमैन उसका नाम है, मतलब अच्छा आदमी नहीं, उसका नाम लिखा गया है गुडमैन, नाम है गुडमैन,
एक ही के हैं नाम है।
मतलब दोनों दिए हैं मिलके, दो लोग हैं। जैसे अगर मान लो पल्स का नाम ज़्यादा पूछा था गुडमैन, मैंने इसलिए अगर पल्स नहीं आएगा तो गुडमैन नाम मिलेगा जरूर, अगर वो नहीं मिलेगा तो। Class conflict theory, class conflict theory, Carl Rogers, Carl Rogers, Carl Rogers.
Sir Hindi.
Class conflict मतलब होता है, क्लास का मतलब होता है वर्ग संघर्ष का सिद्धांत। सॉरी कार्ल रोजर्स नहीं, कार्ल मार्क्स होगा, सॉरी कार्ल मार्क्स, गड़बड़ हो रहा था, कार्ल मार्क्स, कार्ल मार्क्स करो, वर्ग संघर्ष का सिद्धांत, Karl Marx, Karl Marx, correct.
जी सर।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलो तो बहुत मतलब मैंने काफ़ी नोट्स आपको दे दिया, इसमें से ज़रूर आप लोगों को श्योर है कि एक आध प्रश्न जरूर मिलने वाले हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है, कोई दिक्कत तो नहीं यहाँ तक?
नहीं सर।
चलो अच्छा, अब अभी मैं ना ऐसा करते हैं, कल आपके दिन में भी क्लास होगी और कल लगभग मान चलो आपके चार से पाँच घंटे क्लास चलेगी, मतलब दो दो घंटे चलाऊंगा, दो बार चलाऊंगा, तो चार पाँच घंटे क्लास
नो सर।
ओके सर।
कल रहेगी, कोई दिक्कत?
एक बजे सर।
जी हाँ
ठीक है सर।
एक बजे क्लास होगी।
हाँ, एक बजे के बाद से ही क्लास हुई, क्योंकि मैं बारह बजे से बारह बजे आ जाऊंगा घर पे, तो भाई हमें वो बना लंच वगैरह बनाना पड़ता है, और उसके बाद बनाने उनाने के बाद आप लोगों की जो है क्लास स्टार्ट कर देंगे, है ना।
सर दो के बाद रखिएगा तब।
देखिए मैडम, अब अब इस समय ऐसी स्थिति में समय मत हमें निर्धारित करें, क्योंकि ये है दिक्कत होने लगती है फिर ना, क्योंकि मूड फिर बदल जाता है। हाँ।